पहला सवाल क्या है जो कि AI PMT 2008 का question है mole concept से देखे question क्या कहता है यह बहुत ही simple question है कहता है an organic compound contains carbon, hydrogen and oxygen आपके एक organic compound है जिसके अंदर क्या है carbon, hydrogen and oxygen है its chemical analysis gave यहाँ पर इसका chemical analysis किया गया उसमें carbon कितना मिला 38.71% hydrogen कितना मिला 9.67% और उसका empirical formula आपसे पूछा है तो आपको oxygen तो नहीं पता तो आप oxygen की percentage कैसे निकालोगे तो 100 में से carbon की percentage को minus कर दो 38.71 और इसमें hydrogen की percentage को minus कर दो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा percentage of oxygen मिल जाएगा यहाँ पर आपको percentage एक्चल में नहीं चाहिए होता जो भी आपके पर percentage दे रखा उसको आपके क्या करना है molar mass से divide कर देना या atomic mass से divide कर देना एक्टम के तो चलो मैं इस cancer फटा फट से आपको बता देता हूँ सेक्चल में आपको कुछ करना नहीं होता आपको 38.71 को किसे divide करना first of all 12 से क्योंकि carbon का है atomic mass कितना होता है 12 hydrogen 9.67 है उसको बन से divide करना है तो वह उतना है आएगा 9.67 और इसी तरह से जो भी oxygen का आपके पास percentage आएगा उसको किसे divide कर देना है यहां पर 16 से तो आपके पास कुछ ratio आ जाएगा ठीक है वो mole ratio को simplify करके तुरंत answer निकाल सकते हो तो आप पोस कर लो अपना answer log कर लो फड़ाफट से फिर मैं आपको answer बताता हूं चलो मैं आपको answer बताओ तो चलो फड़ाफट से मैं आपको answer बताता हूं देखे इसका answer क्या बनेगा तो देखें यहां पर percentage आपको निकालनी थी oxygen की first of all तो वो है 51.62% इसमें आपको 12 से डिवाइड करना था carbon के लिए 1 से डिवाइड करना था hydrogen के लिए और 16 से डिवाइड करना था oxygen के लिए उसके बाद आपके पास यह इस तरह से डिवाइड करने पान नंबर आएंगे जिसको simplify करना था आपको दिखी रहा है कि यह 3,9 और 3 त 64 grams of oxygen were filled in a steel vessel अब देखो 10 gram hydrogen है तो mole कितने होगे पहले तो hydrogen के mole निकल लो तो यह given mass by molar mass molar mass कितना होता है 2 hydrogen का तो यहाँ पर moles आ रहे है 5 hydrogen के moles होगे 5 oxygen के moles चेक कर लो फड़ा फट से यहाँ पर oxygen के moles कितना हो गिवाइड 64 oxygen का molar mass होता है 32 32 तो यहाँ पर कितना होगे 2 तब के पा exposed in the reaction बहुत ही असान है अब आप चेक करो यहाँ पर जैसी आप twice of hydrogen का reaction किसे अगराते हो oxygen से तो आपको क्या मिलता है twice of H2O मिलता है आप ज़रा ध्यांसे इसको देखो यह reaction हुआ तो अगर आपने यहाँ पर 2 mole hydrogen लिए तो आपको 2 mole water मिलेगा पर उसके लिए आपको 1 mole oxygen चाह लिए तो आपके पास hydrogen के moles कितने है पांच तो उसके लिए कम से कम 2.5 आपको oxygen चाहिए था जो की है ही नहीं क्या आपके पास है क्या इतना amount है नहीं है तो आपके पास जितना है इसका मतलब oxygen अमारे लिए क्या हो गया limiting reagent तो आप खुदी सोचो बस इतना सा सोच लो जो limiting reagent उसके respect में निकालो जब आपको एक mole oxygen चीए तो सोचो जरा कि यहां पर पानी कितना निकलेगा जरा देखो दो तो अगर आपके पास दो mole oxygen है तो पानी कितना निकलेगा चार तो इसका answer कितना हो गया चार बहुत ही असान सवाल ना चलो इसका answer के दर्शन आपको करा देता वही हमने mole निकाल लिया फटाफट से उसके बाद देखा हमने चैकिया है यहां पर क्या requirement है उसके पता लगा oxygen जो है basically limiting reagent है तो उससे तुरंत आंसर निकाल लिया बहुत simple था आप खुदी देखिए यहां पर एक mole oxygen से दो mole पानी मिल रहा है आपके पास दो mole oxygen है क्योंकि limiting reagent के हिसाब से ही आपका product बनेगा अब यहां पर hydrogen के हिसाब से product तो बनने वाला नहीं क्योंकि hydrogen तो access में है तो यह ही आपका product बनाएगा और वह आपको बता रहा है कितना होगा next question check कर लेता है फटरफट से जो की CBSE Medical Prelim 2018 का question है ठीक है अब जरह ध्यांसिस को चेक करो question क्या कहता है कहता है what volume of oxygen gas measured at 0 degree Celsius and 1 ATM ठीक है यह STP हो गया basically is needed to burn completely 1 liter of propane ठीक है अब आपको दे दिया यह प्रोपेन अब आप जरह चेक करो इसको आपको burn करना है तो आपको oxygen की requirement है यहां से निकलेगा क्या एक तो CO2 और दूसरा क्या निकलेगा H2 आप इसको balance कर लो यहां पर carbon कितने है 3 तो मैं 3 लगा दूं hydrogen कितने 8 तो मैं 4 लगा देता हूं तब आप oxygen को चेक करो यहां पर oxygen कितने है देखे 4 तो यह रहे और 6 यह रहे तो total कितने हो गया 6 4 10 तो यहां पर 5 लगाने पड़ेंगे तो आप देख लो देखो volume is directly proportional to moles अगर आपके temperature pressure constant है तो moles जितने चीए volume भी उत तो यह इसका answer हो गया ठीक है next question को check कर लेते हैं ख़ी लोग ऐसा कह रहे थे कि यहां पर थोड़ा सा writing की problem है तो actual में यह electronic pad है इसमें writing कुछ ऐसे ही आती है problem यह यहां पर आप page के जैसा नहीं लिख सकते है तो I hope मैं बोल रहा हूं उससे आप check कर लो कि answer क्या है ठीक है that will be needed to react with one mole of sulphide अब देखो sulphide देखो यह sulphide आइन क्या होता है SO3-2 बस अब आप यह सोचो अब acidic medium में अब यह knowledge आपको होनी चीए तब तो आपकी बात बनेगी और यह 11 में सिखा दी जाता है और sulphide खूद किसमें कनवर्ट हो जाएगा तो चेंज कितने का आ रहा है पांच का sulphur जरा चेक करो कितने से कितने पर जा रहा है यहाँ पर यहाँ पर कितने पर है, जरा चेक करो, यहाँ पर plus 4, और plus 6, तो कितने का change आज रहा है, 2 का, यह change equal कर दो, तो 5 और यहाँ पर, 2 है, यहाँ पर 2 है, तो इसको किसे multiply कर दो, दो से, तो इसका मतलब, यहाँ कितना stoichiometric Eficient हाएगा, 2, इसको किसे multiply करूँगा, मैं यहा पर स्टोगिमेट्री कोफिशन कितना आएगा पांच अब आप से क्या पूछा थे नंबर ओं मोल्ड लिए इसका दो मोल चाहिए ठीक है फाइफ मोल के लिए टू मोल्ड चाहिए यही तो है तो बताओ वन मोल के लिए कितना चाहिए तो टू बाइफ आंसर आ गया तो बी आं आपको केमेनो 4 का पता होना चाहिए केमेनो 4 में प्लस तू में कनवर्ट होता है और ऐसे सवाल बहुत पूछे जाते हैं नेक्स पूशन चेक करो जो सी बीसी 2001 का क्वेश्चन है कहता है दी मुलारिटी ओफ लिक्विड एट सील विद डेंसिटी आपको देंसिटी दे रख चो कि मुलारिटी होता क्या है यह देट इस मोल पर लिटर यह तो होता है पर लिटर वॉल्यूम चाहिए आपको लिटर में चाहिए तो 1.17 in 2000 या फिर M का value रख दो ये क्या हो गया gram पर liter हो गया ना अब आपको चाहिए होता है molarity के लिए mol पर liter तो इसका मतलब इसको किसे divide कर देना आपको molar mass से HCL का molar mass कितना होता है 36.5 तो यह लो answer आगया तो इसको calculate कर लो आपका answer आगया अगला सवाल और फिर एक साथ देख लेंगा हम लोग answer ठीक है यह बहुत अच्छा सवाल है इसके आने के chances है next question देखो for the decolorization decolorizing for one mole of caminophore again देखो आपकी caminophore से reaction किसकी करा रहे हो caminophore खुद तो reduce होगा और H2O2 उस case में क्या होगा देखो यह बहुत अच्छा oxidizing agent तो सामने वाले को oxidize करता है अगर H2O2 oxidize होता है किसमें convert होता है सिर्फ इतना पता होना चाहिए oxygen में oxidize होके कैसे देखो यह minus 1 से किदर चला गया 0 पर oxidize हो गया और acidic medium में देखो caminophore ठीक है H2O2 required decolorizing कर रहे हो आप one mole की तो आपको कितना चाहिए यही सवाल आपसे पूछा है caminophore खुद किसमें convert होगा MN plus 2 में तब जरा check करो यहाँ पर change कितने का रहा है MN खुद plus 7 से कहा जा रहा है plus 2 में तो change कितने का रहा है 5 का यहाँ पर oxygen को check करो oxygen क्या है minus 1 से 0 पर जा रहा है लेकिन oxygen तो 2 है ना तो 2 में कितने का change आ रहा है 2 का तो आपको पूछा कि 1 mole की मनो 4 तो actual में पहले change को पराबर कर लो 5 को किसे multiply करोगे 2 से 2 को किसे multiply करोगे 5 से इसका मतलब यहाँ तो आएगा 5 यहाँ आएगा 2 अब 2 से इसके कितने चाहिए 5 आपको एक से कितने चाहिए 5 by 2 आंसर आगया C यह बहुत ही असान सवाल था तो इसका आंसर के दर्शन कर आता हूँ फड़ा फड़ से देखो यह आंसर इस तरह से भी निकाल सकते हो यह तो आपकी molarity होगी यह बैलेंस करके लिखा हुआ है यह आपको मैंने आपकी नॉलेज के लिए लिग दिया वाकि सीधे भी आप निकाल सकते हो जो तरीका मैंने आपको बताया महाँ पर आपको सिर्फ चेंज इन उक्सिरेशन स्टेट पर मॉलीक्यूल चेक करना होता है विल भी अब आपको सिर्फ आपकी इसकी केमिकल रेक्शन पताऊने चीए बी एसी एल टू ठीक है एक मोल से इसका एक मोल तो आप जरा सोचो कि बिय वे स्यल टो जब 5.5 अब फाइव होगा तो ये भी कितना चीए 0.5 सिम्पल है अंसर आ गया इसका तहाब इसके एक से इसका ये एक ही बनता है तो इसके 0.5 से इसका इता है पॉइंट फाइव तो आंसर आगया इसका इसके आंसर के दर्शन में आपको आगे करा देता हूं सिंपल सा बैलेंस करके आंसर निकलना था अगला सवाल देखो जो कि अच्छा सवाल है देखिए इसको इसको समझने में टाइम लगता है वाकी कुछ है नहीं कहता है इंद फॉलविंग रियक्शन विच चोईज है वैल्यू ट्वाइस देट फफ दफ इपलेंट मास ऑफ ऑक्सिराइजिंग एजिंट अब आपको बहुत इंट्रस्टिंग पहले यहां पर पैचानो ऑक्सिराइजिंग एजिंट कोन है जो सम्झन में लेको ऑक्सिराइज करें सुफूद रिडियूस हो जाए यहां पर देखो खुद रिडियूस कौन हो रहा है यहां से ऑक्सिर dispon का हटना तो इसका मतलब ऑक्सिराइजिंग एजिंट कोन हो गया और आप अब एकूले नबर कहने तो यहां पर इसका यह कितना आ रहा है चार से डिवाइड किया है तो 16 16 का ज़स्ट डबल नंबर बताना आपको कितना दिमाग वाला सवाल था तो यहां पर एकुलेंट मास कैसे निकालते है तो आप तुरंत आप इसका अंसर बता दो तो आप तुरंत आप इसका अंसर बता दोगे चलो दोनों आंसर के दर्शन करायता हुए तो देखिए यह मैंने यहां पर क्योंकि यहां पर चैंज कितने गा रहा है चार का तो इसलिए हमने यहां पर चार लिखा है आप यह भी चेक कर सकते हो दो और निकालते हैं चेंज चेंज इन ऑक्सिरेशन स्टेट पर मॉलेक्यूल ठीक है उससे आप अंधाजा लगाते हो चलो फड़ाफट से नेक्स कोशन ले लेते हैं जो सी पीमटी सब्सक्राइब कर लेना अब नेक्स को सब्सक्राइब कर लेना अब नेक्स कोशन देखो फड़ाफट से यह अच्छा सवाल है कहता है टोटल नंबर और प्रोटों इन 10 ग्रैम्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट सब सहले तो आप मउल्स निकाला company इतने सिन इत्र के मौ कितने आ हैं प्वडर तो फॉंं मॉल में को नंबर ओब प्रोटों बटाने कितने होते हैं ठीक है तो आप जब्सरा चएक करो यहां पर अगर आप एक की बाद करो तो यहां पढ़े को 0.1 0.1 मोल में total number of cac3 कितने होगे वो भी चेक कर लो तो number of cac3 molecules कैसे निकालोगे that is 0.1 into a Avogadro number तो 0.1 into a Avogadro number पता है आपको 6.023 into 10 days to 23 खेर उपर भी लिखा हुआ है तो यह आपको आपको total number of molecules देगा cac3 के दुबारा बता है cac3 के number of molecules कैसे निकालोगे and moles into Avogadro number आपको molecules देदेगा अब आप जड़ा चेक करो cac3 में अगर एक molecule की बात करो तो यहां पर proton कितने होते हैं एक molecule में proton देखो calcium में होते है 20 ठीक है carbon में कितने होते हैं वही उसका atomic number लेना होता है वही नमबर वो प्रोटोन होते हैं calcium के बाद carbon carbon के उंदर होते हैं 6 और यहां पर 3 और oxygen कितने होते हैं आठ तो यह total करो कितना आ गया 50 आ गया तो आप इसको बस किसे तो यह आपका आंसर आ गया तो चलो दोनों आंसर के दर्सेंद आयता हूं फड़ा फ़र से देखो यह तो ग्राम molecule निकालने का तरीका है अच्छा एसो टू सील्टू का जो मोलर मास होता है वह 135 होता आप ने निकाल लिए और देखो एक के अंदर 50 है आपको निकालना था दस ग्राम में तो यह आंसर आ गया इसका चलिए गाइस पहला question ले लेते हैं now the first question is the correct set of quantum numbers for the unpaid electron for chlorine के लिए जो unpaid electron होगा उसके लिए quantum number का correct set पूछा जा रहा आप से जो की CPMT 1989 का question है देखिए असान सवाल है first of all तो chlorine का जो atomic number होता वो 17 होता है जिसको आप कैसे लिखते हो देखिए 1s2 उसके बाद 2s2 उसके बाद 2p6 उसके बाद 3s2 लिखते हो उसके बाद 3p और last में आप क्या लिखते हो 5 तो यहां पर देखिए यहां paid है यह paid है यह paid है यह भी paid है unpaid electron सिर्फ 3p 5 में होगा ठीक है तो आप देखो 3 के लिए अगर आप थिर्की बात करो तो n की value कितने होगी this is principal quantum number वो हो गया 3 P के respect में आप किसको लिखते हो अजीमुथल quantum number यानि कि L को जिसकी value होती है 1 देखो अजीमुथल quantum number अगर यहां पर S orbital orbit होता है सब orbit होता तो 0 होती है L की value ठीक है और अगर P होता है तो फिर 1 होती है तो यहां पर L की value 1 बनेगी यानिकि 3 और 1 तो यहां पर देखो 3 1 3 1 कहां पर है 3 1 सिर्फ A की option में वो है C तो इस cancer हो गया C तो आपको कोई tension ही नहीं है इस cancer सीदे सीदे मिल गया आपको ठीक है और कोई option है नहीं next question देखो कहता है the total number of orbitals total number of orbitals in a shell with principal quantum number n is orbital पूछ रहा है that is very simple n square बहुत आसान है total number of orbital पूछ रहा है तो देखो ज़रा अगर principal quantum number suppose 1 हुआ ठीक है तो यहां total number of orbitals कितने होगे 1 की square यह नहीं की 1 ठीक है तो आप जानते हो पहले से ही की 1 के अंदर क्या होता है s जिसमें सिर्फ 1 की orbital होता है अगर यहां पर n की value में 2 रख देता suppose तो आपके पास जो आपके पास orbital निकल के आते है वो 2 की square होती यानि की 4 होते ही है एक तो s में होता है और फिर उसके बाद क्या होता है दो 3 p में होते है तो यह हो गया s and then p 3 और है कितने हो गए 4 तो सही तो है इसका मतलब इसका answer क्या बन गया n square बहुत simple question है जो की aims 1997 में पूछा गया है ठीक है सो चलो next two questions ले लेते हैं फड़ा-फट से कहता है the spectrum of he plus is expected to be similar to that of देखो he plus की बात करो तो spectrum होता है number of electrons की respect में electrons की respect में spectrum बनाया जाता है तो he plus में number of electron किसमें है तो helium में तो 2 होते हैं यह नहीं हो सकता लीथियम में तीन थे एक अटा दिया तो यह भी नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता sodium तो होई नहीं सकता 11 होते हैं तो hydrogen आपर answer क्योंकि उसमें एक electron होता है तो चले गाइस अगला question देख लेते हैं फड़ा फट से knowledgeable question है क्या कहता है आपसे कि sodium chloride impart a yellow color to the busan flame ठीक है this can be interpreted due to यह आपसे reason पूछ रहा है तो first of all आप अपना answer check कर लो आपको answer आता है क्या इसका चलो मैं आपको answer बताता हूं बहुत असान है देखिए आपको flames या colors क्यों दिखाई देते हैं यहाँ पर जब भी emission होता है तो यह simple सा answer है इसका that is emission of excess energy absorbed as a radiation in the visible reason जब आपको color तभी दिखाई देंगे जब आपको visible reason में यहाँ पर emission होगा ठीक है so simple सा question था बाकी इसमें से कोई भी option नहीं है next two questions ले ले लेते हैं फड़ा फड़ से देखिए अगले सवाल कहता है which quantum number is sufficient to describe the electron in hydrogen hydrogen में सरफ एक ही होता है electron तो यहाँ पर कौन सा quantum number sufficient है सिरफ any बहुत है आपको बाकी किसी की ज़ुरती नहीं है hydrogen के respect में पूछा गया इसलिए बाकी के लिए नहीं होता है ठीक है तो hydrogen के लिए सिरफ अगर आपको principal quantum number पता है तो आप असानी से आप hydrogen के electrons के respect में आप answer बता जबते हो जो ए CPMT 1984 का question है next question देखते है फोर गिवन principal level n is equals to 4 देखो बहुत simple सा question है n is equals to 4 the energy of its sub shell is of the order बहुत असान है सबसे ज़्यादा energy देखो यहाँ पर n plus l rule लगता अब आपने n तो सबके लिए comment कर दिया तो यहाँ पर l देखना है l की value s orbital के लिए 0 होती है देखो n plus l की value जिसकी सबसे ज़्यादा होती है उसकी energy भी सबसे ज़्यादा होती है तो यहाँ पर n plus l rule लगाओगे n की value तो सबके लिए 4 है तो आपको सिर्फ l को देख की तो यहाँ पर answer हो गया इसका भी आंधरा NBBS का question था अगले सवाल बचाते है फड़ा फट से CPMT 1983 का question है देखे क्या कहता है with increase in principle quantum number the energy difference between the adjacent energy levels of hydrogen decreases सबको पता है आपने सबने spectrum diagram देखें देखो n square to 1 से लेके n square to 2 तक का gap सबसे ज़्यादा होता है यानि कि almost around 10 के करीब होता ह या 10.2 या 10.6 से इतना कुछ होता होगा वो आप निकालना है उसके बाद धीरे-धीरे energy level जो है इस तरह से पास आते जाते हैं सबने energy diagram देखें हुआ है ठीक है और MPCET 1999 का question भी है यह सो दोनों question देखो तो uncertainty नहीं है हुंडरूल भी नहीं है हुंडरूल तो पेरिंग के respect में होता है एनर्जी के respect में exclusion principle है यह answer है इसका कि दो electrons के principle जो quantum numbers होते है सारे के सारे वो same नहीं हो सकते यह exclusion principle कहलाता है ठीक है पावली इस exclusion principle भी कहते हैं इसको next अगले सवाल जो कि Delhi PMT 1981 का question है कहता है the exact path of electron 2p orbital cannot be determined वो कहता है कि आप 2p electron मतलब किसी भी electron का exact path जो है वो आप क्या नहीं कर सकते हो determined नहीं कर सकते हो यह statement किस नहीं दिया था डेटर्माइन नहीं कर सकते हैं मतलब uncertain है तो answer किस क्या हो गया uncertainty principle तो सी answer हो गया simple सा question सो चलो guys फड़ा फट से next question ले लेते हैं कहता है for the energy levels in an atom which one of the following statement is correct आप से correct पूछा ठीक है जो की aims 1983 का question है देखे क्या कहता है आपको correct ढूढ़ना है तो देखिए फड़ा फट से there are seven principle electron energy levels नहीं infinite होते हैं देखिए आप n इसकोस्टू 1 से आप infinite तक लेके जा सकते होते energy level to infinite होते है वन का overall seven का होते है तो यह तो गलत है सही नहीं है आपसे सही पूछा है the second principle energy level has four now this is four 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 sub energy levels नहीं जितना n का value होता है उसमें sub shell भी उतने ही होते हैं यहाँ पर एक लिखा तो एक यहाँ पर दो होगा तो दो दो सब्चल तो यह चार नहीं होते दो के अंदर तो यह statement भी गलत है तीसरा the principle energy level four four can have maximum 32 electrons अब यह वाला सही है statement क्योंकि number of electron maximum कितने होगे वह होता है twice of n square so twice of n square करके देखो तो यह statement सही बैठता है इसका मतलब answer इसका क्या होगा c d statement गलत है यहाँ पर देखो ज़रा ध्यान से क्या पड़ता है the four s sub energy level has high energy than 3d अब यह गलत हो गया क्यों क्योंकि यहाँ पर energy के लिए आप n plus l रूल लगाते हो n plus l अगर चेक करो 4s के लिए n की value है 4 l की value 0 है जबकि 3d के लिए n की value है 3 और l का value है 1 ठीक है नहीं 2 तो यहाँ पर total कितना हो गया 5 तो इसका number उससे बड़ा है तो इसकी energy भी उससे बड़ी होती है वैसे भी 3d के energy 4s से बड़ी होती है हम पहले से जानते है चलिए अगला सवाल लेता है फड़ा फट से जो कि प्यम्ट का question है कहता है which of the following set of quantum numbers represent the highest energy of an atom highest energy आपको फिर से यहाँ पर n प्लस l रूल लगाना है जिसका n प्लस l का value highest है उसकी energy भी क्या होगी highest होगी उसकी energy भी क्या होगी guys highest होगी तो फड़ा फट से चेक कर लेते देखो n प्लस l यहाँ पर 3 और 1 4 यहाँ पर 3 और 2 5 यहाँ पर 4 और 0 4 यहाँ पर 3 और 0 3 तो यहाँ पर क्या answer बनता है फड़ा फट से देखो भी answer है इसका जिसका n प्लस l का value यहाँ पर simple सा fundamental है n प्लस l का value जिसका highest होगा यह simple सी चीज़ है उसकी energy भी क्या होगी highest होगी n प्लस l की value चेक कर लो तो 3 और 2 5 और 2 option है जहां पर जो answer बनता है next question यह है प्लस l का सारा लेना जिसकी n प्लस l की value highest है अब यहाँ पर देखो यहाँ पर तीन और 2 पांच तो जिसमें n का value जादा होगा उसको consider करेंगे ठीक है यहाँ पर इसको consider करेंगे जिसका n का value जादा होगा उसके energy जादा होगी तो यहाँ पर सबसे पहले आएगा पांच वाला यह वाला first option तो first option सबसे पहले उसके बाद 3rd तो first और 3rd कहां रहा है देखो फस्ट और सरिफ B के अंदर आ रहा तो answer इसका बन गया B next question ले तर फड़ा फट से जो कि CPMT का question है यह अच्छा सवाल है जो कि एक numerical है कहता है the wavelength of a radiation emitted when in a hydrogen atom electron falls from infinity to stationary infinity देखो आप initial stage कहा है electron की infinity final stage क्या है stationary stage hydrogen का अपना electron जो है 1s में होता है तो n is close to 1 so यहां से पूछ रहा है आपको read book constant की value दे रखिए आपसे पूछता है wavelength कितनी होगी तो आप अपने formula जानते है energy के लिए one upon lambda is equals to read book constant into one upon n initial square ठीक है minus one upon n final square तो यहां पर यह square करनी होती है यहां पर मैं square लगा देता हूं देखो initial square इसमें आप रख दो values answer आ जाएगा initial value है infinite infinite की square 0 तो जीरो हो गया factor ठीक है यहां पर 1 की square 1 ही होती है तो यहां पर 1 आ रहा है तो actual में 1 upon lambda किसके equal आ जाएगा RH के तो यहां से आपको lambda का value निकालना है वह कितना होगा 1 upon RH तो आपको read book constant का क्या करना था सिर्फ reciprocal लेना था इसके अंदर तो इसका answer बनेगा आपका कौनसा बला जरा check कर लेते है answer now look at it this is your answer that is 91 nanometer यह आपका answer है यहां कि 91 into 10 raise to power minus 9 यह इसको solve भी किया हो है जरा ध्यान से इसको देख लो चलो फड़ा फट से तो यहां पर answer क्या बन रहा है that is 91 nanometer d answer बन रहा है ठीक है तो फड़ा फट से next question ले लेते हैं अगला सवाल क्या कहता है आपसे तो देखिए according to Bohar theory according to Bohar theory the angular momentum में बहुत यह असान सवाल है कहता है the angular momentum ठीक है ओफ एन इलेक्टोन इन फिफ्थ ऑर्बिटल एम्स का question है फिफ्थ ऑर्बिटल के लिए पूछा आप से ठीक है angular momentum कितना होगा तो बोहर की theory के हिसाब से बताना है ठीक है बोहर की theory के हिसाब से angular momentum पूछा आप से द angular momentum किसके एक बोलो था एन इच अपॉन 2 पाई के यहाँ पर फिफ्थ के लिए पूछा है तो एन की वेल्यू कितनी हो गई 5 तो 5 बाई 2 कितना होता है 2.5 और यह आपका आंसर आगया that is जो मैंने आपसे कहा था देखो आपका आंसर क्या था that is d next question ले लेते हैं फड़ा फट spectrum उसमें third line पूछिए third line from red जो तीसरी लाइन है वो red में red end corresponding to which one of the following inner orbit jumps of electron for bars orbit in atom of hydrogen तो देखो अगर आप यह red का मतलब तो क्या हो गया आप उसको देख पा रहे हो इसका मतलब वो visible है और अगर visible है तो आपको पता होगा कि visible जो hydrogen spectrum होता वो किस में होता है bomber में होता है so यह bomber series हुई lemon में तो ultra violet होता है तो bomber पर कैसा होता है visible rays आती है तो bomber का मतलब क्या है bomber देखिए फड़ा फट से bomber का मतलब होता है कि उपर higher से कहां पर गिरे एन फिसकुष्टू टू पर गिरे तो यहाँ पर देखा यह यह तो 1 है तो यह answer नहीं हो सकता यह 5 है यह bamer है यह नहीं हो सकती यह तो C यह फिर D का रेडियेशन bamer है ठीक है यह तो पता होगा यह तो पर गिरे तो bamer series कहलाती है अब अगर आप 3 से 2 पर गिर रहे हैं तो अगर आपने ऊपर पांक से गेला तब आक माच कहन सी डिया लो कहता है यह इसका माय सि ब्रोगी विवलेंट उफटेनिस बोल ऑफ माश 60 ग्राम मूविंग विडो वेलोसिटी ओफ 10 मीटर पर सेकन अप्रोक्सिमीटली पंचाब प्यक्रविट का कॉश्चन है इसका अंसर बताना है आपको तो यहाँ पर पूछ रहा है आप से यहाँ पर आइंस्टेंट के कहने पर उसने c को v के एक्वल रख दे था ताकि यह सारा फॉर्मुला सभी बोडीज पर लख सके तो यहाँ पर आपको लेमडा का वैल्यू निकालना था एच का वैल्यू जिसको बोलता है प्लांक्स कॉंस्टेंट जिसका वैल्यू आपको याद होना चाहिए चलुम आपको आगे सल्योशन भी दिखा देता हूं फटाफट से देखो एच अपॉन एम वी यह मैंने आपसे कहा था अभी ठीक है यह कैसे आया फॉर्मुला देखो दो एनर्जी को एकुल रखने के बाद आया सारी बोड़ी इसके लिए बना दिया गया और यहां पर जड़ा देखो एच का वैल्यू प्लांक्स कॉंस्टेंट है यह इसकी वैल्यू होती है वैल्यू गिवन उनीची आपर लिखी नहीं है देद्धी हुई होती है मास आपक सवाल पर next two questions ले लेते हैं फटा-फट से देखे जो कि यह आई PMT के को अंदर पूछा गया है कोशन को कहता है which set is correct for the electron 4F तो देखे यहां पर फटा-फट से 4F के लिए पूछ रहा है कौन सा यहां पर जो सेट है quantum numbers का वो सही है तो N की value तो first of all 4 होगी 4F के लिए N की value तो 4 ह यह तो clear हो गया अब जी मोतल quantum number ले लो यह देखो जरा ध्यान से L देखो L की value S के लिए होती है 0 P के लिए होती है 1 ठीक है D के लिए होती है 2 और F के लिए कितनी होती है 3 तो यहाँ पर L की value आएगी 3 तो देखो 4343 मतलब यह option तो गए यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता अब जा तो answer होगा C या answer होगा D उन्हीं में से एक को choose करना है अब N L उसके बाद बचता है M M का value देखो vary करता है minus L से लेके plus L तक यहीं तो होता है यानि कि अगर L की value 3 है तो इसकी value M की value vary करेगी minus 3 से लेके plus 3 के बीच में इनके बीच में value होगी लेकिन यह देखो यह plus 4 पे ल अब चलते है next question पर जो की aims में पूछा गया सवाल है कहता है आप से the number of electrons with a geemothal quantum number L is equals to 1 and L is equals to 2 in ground state of chromium यह बहुत ही असान सवाल है आपको इसके लिए chromium का electronic configuration लिखना था जो आपको आना चीए 24 electron भरने है L is equals to 1 का मतलब क्या हो गया यहाँ पर P के अंदर भरे गए electron L is equals to 2 का मतलब D के अंदर भरे हो electron तो देखो इसको कैसे लिखो गए 1s2 2s2 2p6 3s2 ठीक है उसके बाद 3p6 उसके बाद आता है 3d 3d के यहाँ पर एक लोचा यहाँ पर बनोता यहां 5 होता है यह chromium का electronic configuration है तो चेक तरो पी के अंदर कितने है पी के अंदर देखो यहाँ पर 6 यह और 6 यह तो बारा डी के अंदर कितने है पांच तो बारा और और पांच यानिकी B answer हो गया चलो इन दोनों answers के दर्शन करा देता ह क्रोमियम का electronic configuration सबको याद होना चाहिए यह एक exceptional case था तो इस चलो answers तो मैंने आपको बता दी यहां पर आंसर गिवन नहीं है तो यह answer रिसके ठीक है ओपर वाले का answer बनेगा C और नीचे वाले का answer बनेगा B next questions ले ले लेते हैं फड़ा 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 थी next questions और यह required to excite an electron in in an hydrogen atom from level n-scos to 1 to n-scos to 2 simple formula ही दिया है तो यहां पर delta e का value पूछ रहे कि कितना energy जो है का difference आएगा जब यानि कि energy यहां पर क्या होगी release होगी जब 1 से 2 पर जाएगा 1 से 2 पर तो absorb होगी यहां पर करना कुछ था नहीं देखो इस answer आपको बतायता हूं यह पिम्टी का value भी दिया हुआ यहां पर speed की light भी दिया हुए तो चलो इसके answer का दर्शन गरा देता हूं देखो delta is cost to क्या होता है that is 2.178 into 10 is 2 पर minus 8 इसको रिटबक constant बोलेंगे जूल के respect में यहां पर होता है one initial upon one minus तो यहां पर यह देखो energy किसके बोले जो भी energy neat होगी देखो हमको प्ला यहां से आपको lambda का value निकालना था सबकी value दे रखी और इसका answer बनेगा 10 is to power minus 7 1.214 into 10 is to minus 7 now this is the solution ठीक है so finally यहां पर answer बन रहा है now look at 10 is to minus 7 यह यह answer ठीक है next question देखो बहुत यहासान है कहता है आपसे the correct set of 4 quantum number 4 number 4 valence electron in rubidium अब आपको rubidium 37 है उसका electronic configuration कैसे लिखोगे देखो यह rubidium आता है group number 1 में इसका last electron भरा जाता है last electron S के अंदर भरा जाएगा ठीक है तो आपको chromium तो पता ही है उसके बाद आपको यह पता हो ना चीकि rubidium आएगा कहा तो देखो यहां पर first group में आता है पहले hydrogen जो period number 1 में आता है फिर उसके बाद lithium ठीक है उसके बाद sodium उसके ब हो गई 5 L की value कितनी हो गई 0 क्योंकि S के लिए L का value 0 होता है तो 5 0 कहा है सिर्फ 5 0 अब A और D में टककर है L जब 0 होता है तो उसमें M की value भी 0 होती है guys now this is minus 0 से plus 0 का मतलब क्या होता है 0 तो finally इसका answer क्या बनेगा A तो इसका answer हो यहां पर A जो मैंने आपसे कहा था देखो यह quantum नमबर दे रहते हैं तो आप अपना answer yes कर लो फिर मैं आपको answer बदाता हूं देखो Q plus W तो क्या होता है basically that is delta U और H plus H minus Ts क्या होता है that is delta G ठीक है तो finally आपसे पूछा है कि यहां पर state function जो नहीं है तो यहां पर heat एक state function नहीं है और work भी एक state function नहीं है दोनों path function है तो second और third जहां लिखा वो answer हो गया इसका तो अगर आपने D लगा है तो आप बिल्कुल सही हो यह state function नहीं है दोनों path function है बाकी दोनों state function है second question चेक करो क्या आपको आता है second question फड़ा फड़ से बताइए इसका answer जड़ा लो कर लो कहता है for the gas phase reaction आपके पास एक reaction दे रखा है which of the following conditions are correct आपसे पूछा है यह आपसे पू चाहरा सोचो यहाँ पर सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर आप dissociation करा रहे हो तो यहाँ पर entropy बढ़ रही है freedom बढ़ रही है क्योंकि आप दो gases एक gases यहाँ पर दो gases release हो रही है तो entropy तो positive आएगी दूसरी बात यहाँ पर dissociation के लिए हमेशा आपको क्या चाहिए energy चाहिए हो तो these are the answers of those questions, first का D होगा और A मैंने आपको बता दिया है और second का B होगा जो भी मैंने आपको बता दिया है, delta S का value positive होगा और delta S का value भी positive होगा तो answers मैं आप लोगों को साथ साथ चेक करवाते रहूँगा, next question को देखो फड़ा फड़ से, यह बहुत अच्छा question है, question number 3 पढ़ 0.4 वो भी minus का, kilojoule per mole, its enthalpy of hydrogenation would be, आपको benzene की enthalpy of hydrogenation पूछ रहा है, यह बहुत अच्छा सवाल है, तो क्या आप calculate कर लो पहले, वीडियो को post करके कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद मैं आपको answer बताता हूँ, क्या आपने वीडियो को post करके answer लोग कर लिया, चलो आपको बता ही है, तो इसको solve करके बताऊंगा, आपको ज़रा ध्यान से देखो, इससे पहले हम लोगो question number 4 भी साथ ही ले ले लेते हैं, तो दोनों के answers मैं एक साथ बता दूँगा, ठीक है, फोर्थ question बहुत आसान है, तो third question के लिए answer के लिए आप एक मिनट का वेट कर लो, फोर्थ प् है, तो देखो, क्योंकि temperature pressure constant है, यहाँ पर और यह वैसे भी कैसा होता है, equilibrium में होती है, यह सारी की सारी situations, इसके लिए delta जी का value क्या होना है, जीरो, और दूसरी बात, liquid से gas conversion हो रहा है, इसका मतलब entropy बढ़ रही है, तो that is positive, तो अगर आपने यह लगाया तो आप बिलकुल सह जारा देखो, cyclohexene में तो सिर्फ एक ही double bond होता है, लेकिन benzene में 3 double bond होते हैं, तो जारा ध्यान से यहाँ चेक करो, यहाँ उसका 3 गुना energy यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर 3 गुना energy use होना चाहिए, ठीक है, तो जारा ध्यान से इसको देखो, that is, इसका 3 गुना हम होता है, benzene ring की formation के बाद, actual में stable state में होता है, जब यह क्या करता है, resonance energy को release करता है, तो यह extra amount of energy है, जो उसके अंदर already added हो, तो उसको हटाना पड़ेगा, तो भी आपको पता लगेगा, कि actual में heat of energy of hydrogenation क्या है, तो actual में minus 358.5 से आपको क्या करना है, यह 150.4 इसको हटाना दिया, एक लिम पर, एक लिब रिम पर क्या होता है, डिल्टाजी का value, 0 होता है, और क्योंकि यह liquid से gas में convert होता है, तो यहापर delta S का value क्या है, positive, next question ले देखिए, फड़ा फट से 5th question का answer बताई कर आपको आता है, वीडियो को post कर लो, which of the following gas has highest heat of combustion, heat of combustion highest किस में होगा, तो अ number of carbon क्या होने चीए, जादा, और साथी साथ single bonded होने चीए, single bonded होने चीए, यह आपको ध्यान लिखना है, double bonded और triple bonded होंगे, तो energy जो की वो bond तोरने में use हो जाएगी, तो यहाँ पर एक चुल में B answer होगा, इसका heat of combustion के case में, अगर आपने B लगाया तो आप बिल्कुल सही हो, next question देखो, बहुत ही simple हो, बहुत अच्छा सवाल है, आपको यहाँ पर देखो, तीन equation दे रखिए, यह equation number 1 है, जहाँ पर ammonia chlorine से react कर रहा हो, और NCl3 बना रहा हो, और Thrice of HCl बना रहा है, second equation आपको दे रखिए, और उसके लिए जो enthalpy associated हो है, वो है plus X1, next है nitrogen plus Thrice of hydrogen, twice of ammonia दे रहा हो को, और यहाँ पर यह जो energy associated है, वो है plus X2, और H2 plus Cl2 twice of HCl दे रहा है, इससे जो energy associated है, वो है minus X3, तो आपको पूछता है, heat of formation of NCl3 क्या होगा, तो आप बस पड़ा-फट से आपका answer बताओ, नहीं तो मैं आपको बताता हूं, तो जोलों आपको बताता हूं, सबसे पहले तो आपको formation करनी है, NCl3 की, तो NCl3 की formation कैसे होगी, इसके constituent elements है, heat of formation के लिए यह 1 mole होना चाहिए, तो N2 plus Cl2 से होगी इसकी formation, अब आप इसको balance करो, क्योंकि यह तो 1 mole है, तो actual मैं nitrogen कितना लेना पड़ेगा, that is, यहाँ half लगेगा, और chlorine कितना होना चाहिए, 3 by 2, तो आप देखो half nitrogen और 3 by 2, Cl2 और 1 NCl चाहिए, तो 1 NCl, NCl3, तो यह रहा 1 NCl3, इसका मतलब यह तो आपको इसी तरफ चाहिए था, कहाँ, product की तरफ, तो पहली equation को तो आपको as it is लेना है, clear है, उसके बाद आपको देखो nitrogen half लेना है, तो second equation में, plus आपको क्या करना है, half of second equation, क्यों, क्योंकि nitrogen half करना पड़ेगा, और आपको reactant की तरफ चाहिए, बिल्कुल सही है, फिर आपको क्या करना पड़ेगा, 3 by 2, 3 by 2, Cl2, अब आप देखिए, बहुत simple सा है, तो आपको सोचो इसके हिसाब से क्या answer बन रहा है, तो आपको actual answer क्या बनेगा, आपने निकाल लिया, मैंने आपको trick तो फरी पूरी बताई दिये, तो फड़ा फट से आप चेक करो, इसका answer क्या बनेगा, तो जरा चेक करो, actual में उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए, अगर आप पहली एजड़ी ले ले लेते हैं, तो यहाँ पर 3 क्लोरीन आएगा, तो यहाँ पर First of all, आपको half करना था equation number second का, फिर उसके बाद equation number first मुसको जोड़ देना था, equation number second का half करके, यानि कि half of equation number second का मतलब है half x2 plus आपको x1 और minus 3 by 2 x3 करना था, तो देखो इसका answer क्या बनेगा, that is x1 plus x2 minus 3 by 2 x3, तो इसका b answer, अगर आपने b लगाया था बिल्कुल सही हो, तो आप पर मैंने कहा कि gas का highest number of carbon होने चीए, और single bonded होना चीए, तो उसके लिए combustion, heat of combustion क्या होता है, ज्यादा होता है, और यह उसका answer होगा, जिसका मैंने आपको कहा, तो यह भी answer होगा, पड़ा फट से next question चेक कर लेते है, now the next question is, जो कि A50 2009 का question हो, बहुत अच्छा सवाल है, यह भी बड़ा सा दिखता है, लेकिन कुछ नहीं है, यहाँ पर आगर आपको basic पता है, तो आपको सिर्फ fundamentally को जोड़ना, घटाना और कुछ करना नहीं है, कहता है, from the following bond energies, आपको bond energy दे रखा है, देखो किसका, एक तो hydrogen to hydrogen, carbon double bond carbon, carbon single bond carbon, और carbon single bond hydrogen, की bond energies दे रखी है, तो आपको पू reaction का जो enthalpy हो, क्या होगा, that is all bond energies of reactant, यहाँ पर reactant की जितनी bond energies है, minus all bond energies of product, आपको सिर्फ इतना सा काम करना था, so finally जड़ा चेक करो, reactant के case में क्या होगा, जड़ा चेक करो, यहाँ पर, यहाँ पर carbon to carbon एक double bond है, तो वो energy आपको लेना है, carbon to carbon एक बार इसको ले लेना है, साथ करना पड़ेगा energy को, जड़ा चेक करो, carbon to hydrogen का data ये रहा, और उसको चार बार इस्तमाल करना है, और एक बार आपको hydrogen to hydrogen इस्तमाल करना है, फिर उसमें से क्या करना है, minus कर देना है, यहाँ पर देखो, carbon to hydrogen यहाँ पर 6 bond है, तो यह 6 बार लेना है, तो यह वाला data आपको one time ले कहता है, for a particular reversible reaction at a particular temperature T, delta H and delta H were found to be positive, यानि कि delta H और delta H धोनो positive है, now if T E is the temperature at equilibrium reaction, that the reaction would be spontaneous, if, अब इसका answer बताओ, यह काफी simple question है, और conceptual question है, यह है, यह प्यम्टी 2010 का question है, देखे, आपको answer आता है कि नहीं, तो आपको आगया है इसका answer, तो चलो हम आपको बताता हूं, actual में इसक answer होगा, temperature must be greater than equilibrium temperature, अब यह कैसे आए, दोनों question के answers के दर्शन करा देता हूं, उपर और नीचे दोनों के, तो जड़ा check करो, देखो उपर वाले का answer है, minus 120 kJ per mole, जो मैंने आपसे कहा था, delta H of fraction कैसा निकलता है, that is bond energy of fractants, minus bond energy of products, यहापको करना था, simple सा, यहाँ पर आपके एक बार carbon to carbon double bond वाला, carbon to hydrogen 4 बार लेना था, hydrogen to hydrogen एक बार लेना था, उसमें से minus करना था, carbon to carbon single bond, और carbon to hydrogen 6 बार लेना था, सारी energy को जोडना था, आपका answer आजाता, टेक्चल में इसका answer बनता है, minus 120 D answer बनता है इसका, ठीक है, और next question है, उसका जरा check कर लो, देखो जरा ध्यान से, हम आपको पता है कि डेल्टा जी का होता है, डेल्टा जी की value 0 होती है, तो आप खुद ही सोचो, अब आपको spontaneous के लिए क्या ची होता है, डेल्टा जी का value must be negative, और हमें पता है कि इस reaction के लिए डेल्टा जी का है, बेसेकली positive तो सब कुछ temperature पर depend करता है, इसका मतलब जो temperature होना च यह तभी डेल्टा जी की value क्या आएगी, negative y की simple सा answer था इसका, तो यह मैंने आपको answer बता दिया, अब next question check कर लेता है फड़ा फड़ से, देखिए question क्या कहता है, यह बहुत simple question है, कहता है the value of delta H and delta S for the reaction, आपके इस reaction के लिए delta H और delta S का value दे रखा है, बड़े जहां से check करो, that is 170 kilojoule, now look at it, यह kilojoule है, और यह कितना है, 170 joule per Kelvin, यह दे रखा है, the reaction will be spontaneous at, आपको पूछा है, spontaneous कब होगी reaction, यह simple सा question है, तो आप देखो फड़ा फड़ से, यह देखिए delta G note का value क्या होता है, that is delta, delta H minus T delta S, ठीक है, तो अगर यह equilibrium पर होगी, तो delta G का value 0 होगा, उससे आप यह temperature निकाल सकते हो, आपको क्या करना है, delta H को divide करना है, delta S से, आप यह काम करोगे, तो temperature आजाएगा, तो यहाँ से temperature approximately answer बनेगा, इसका A, so simple सा question था, जिसको आप बहुत असानी से कर सकते थे, तो इसका answer बनेगा, 990 के around, ठीक है, यानि कि 1000 के गरीब answer आएगा, तो 990 आपका A answer ह हो गया, next question चेक करता है, दोनों के answers एक साथ चेक करेंगे, ठीक है, next question क्या कहता है, if the enthalpy change for the transition of liquid water to steam is 30 kJ, ना enthalpy change आपको दे रखा है, 27 degree Celsius पर, यानि कि delta H का value आपको given है, ठीक है, वो कितना है, that is 30 kJ per mole, तो अब आप से पूछा क्या है, ज़रा चेक करो, और temperature भी दे रखा है, यानि कितना हो गया, temperature Kelvin के अंदर 300, तो यह 300 हो गया, तो 300 Kelvin, तो आप से पूछता है कि, change in enthalpy for the process, entropy for the process, बहुत आसान सवाल था, आपको पता है कि अगर delta G note की value देखे, तो किसके एक वाल होता है, delta H minus T delta S for the, for these kind of processes, और यह जो process होते है, basically, वो reversible होते है, इसका मतलब क्या होगा delta G note की value 0, again, उपर वाला ही formula लगाना है, तो यहाँ पर, basically, आप से पूछा, delta S, तो finally, delta S का value किसके एक वाल होगा, delta H को किसे डिवाइड कर देना है, simple temperature से, तो आपना answer निकल लो, बहुत simple था, इसका answer निकलना है, तो चलो, फड़ा-फट से दोनों को question के answer के दर्शन करा दे है, यहाँ पर 170,000 Joule, यह हो गया, आपके पास delta H का value, और delta G का value, एकलिप रिम पर 0 होता है, उससे हमें मालूम पड़ेगा, कि यहाँ पर यह equation बना, तो यहाँ से temperature निकल लिया, 1000, approximately 1000 है, उससे कम होना चाहिए, answer आपका आगया, तेंथ question जो है, delta G not is equals to delta H not minus 3 delta S not, और है, तो आपका answer बिल्कुल सही है, देखिए, first question बहुत ही simple है, कहता है, the precipitation takes place when ionic product is equals to solubility product, exceeds the solubility product, less than the solubility product and almost 0, आपको answer अपना लोग करना है, फिर मैं आपको इसका answer बताऊंगा, so चलिए, क्या आपने अपना answer लोग कर लिया, तो actually मैं इसका answer बनेगा, B, आप खुदी सो जादा हो, यानि कि ionic product अगर जादा हो, किस से, KSP, solubility, जितना गुल सकता है, उससे जादा होगा, तो ion तो precipitate हो के नीचे बैटने लग जाएगा, क्योंकि उसकी मात्रा solubility से जादा है, simple trick है, इसको याद करने की, आप इसको क्या कर सकते है, solve भी कर सकते है, is not it all a big deal, ठीक the precipitation of AGCL, जिसकी KSP की value आपको given है already, will occur only with, आपको यह बताना है कि इन में से कौन से solution में AGCL का precipitation शुरू हो जाएगा, तो फहले आपको क्या करना है, ionic product चेक करना है, यानि कि AG plus का concentration और CL minus का concentration, इन दोनों का concentration का multiplication हो, किस से जादा हो जाना चाहिए, KSP से, अब ज़रा चेक कर लो यह आपको यह जो data है, वो कहां satisfy हो रहा है, तो देखिए, first वाले में हो रहा है क्या, इसका और इसका multiply करोगे, तो कितना हैगा, 10 raise to power minus 8, ठीक है, तो यह actually क्या है, 10 raise to power minus 8, यह 10 raise to power minus 8, बेटर 10 raise to power minus 10 से जादा है, तो इसका मतलब आपको answer straight forward मिल गा है, that is A, क्या यह है, यह बात शुरू होगा, जरा इसको check करो, 10 raise to power minus 5 and 10 raise to power minus 6, this is 10 raise to power minus 11, so यह भी अभी क्या है, कम है KSP से, ठीक है, यह भी कम है KSP से, लेकिन यह जादा है na KSP से, उसके बात 10 raise to power minus 10 और 10 raise to power minus 10, यह तो 10 raise to power minus 20 हो गया, यह तो बहुत ही कम है KSP से, तो simple आपको बस multiplication करके check करना होता कि KSP से, जिसका जादा हो, उसका पिपटी बैठना शुरू हो जाएगा, तेक्चर में इसका answer क्या बनेगा, इसका answer बनेगा A, so चले गाई, third question check कर लेते हैं, now the third question is, an acidic buffer solution can be prepared by fixing off, आपको यह बताना है, acidic buffer कैसे त्यार करोगे, तो फड़ा फट से अपना answer log करी, फिर मैं चाहिए होता है, acid buffer में, आपको एक weak acid चाहिए, first of all तो, और उसके conjugate base वाला salt चाहिए, बस, conjugate base का salt और weak acid अगर किसी option में present है, तो इसका मतलब हो, acidic buffer बनाएगा, that's it, तब ज़रा सोचिए, first of all तो, sodium acetate, हाँ, यह weak acid का salt हो गया, और acidic acid यह weak acid हो गया, तक चल में A ही answer हो गया, इ यह भी answer नहीं हो सकता, sodium chloride और यहां पर क्या दिया है, sodium hydroxide, तो यह तो strong base हो गया, तो यह भी answer नहीं हो सकता, आपको answer इसका मिल गया, answer of this question is A, so चलिए guys, फड़ा फट से fourth question चेक कर लेते हैं, which of the following salt undergoes anionic hydrolysis, बहुत ही interesting question है यह, और काफी बार पूछा गया है, anionic hydrolysis किसका होगा, तो देखिए, अगर आपको किसी anion को hydrolysis करवाना है, तो anion must be strong, simple सी बात है, तब ही उसका hydrolysis होगा, तो anion अगर strong हुआ, तो anion तो base की तरह काम करता है, ठीक है, base यानि कि जो electron donor होते हैं, तो यह base है, तो उसका conjugate acid कैसा होना चाहिए, conjugate acid उसका weak होना चाहिए, ठीक है conjugate acid उसका क्या होना चाहिए, weak, तो आप ऐसा, आप anion चेक करो, जिसका conjugate acid weak हो, तो first option में चेक करो, SO4 यह negative part है, इसका यह कहां से आया होगा, SO4 से, जो कि एक strong है, strong acid है, तो यह answer नहीं हो सकता, अच्छा यह वाला कहां से आया होगा, CL इसका negative part है, तो यह HCl से आया होगा, जो क H2CO3, जो की एक weak acid है, इसका मतलब, अगर यह weak acid है, तो उसका conjugate base strong हो, जो की hydrolyze हो जाएगा, तो इसका मतलब, इसका answer क्या बनेगा, B, अगर आपने fourth question का answer B लगाया, तो आप बिल्कुल सही है, next question check करते हैं, फड़ा फट से, और यह इनके answers होगे, जो मैंने आप से कहे, so चल Mono basic and weak lewis acid, यह option होगा, Mono basic and weak brosted lorry acid, Mono basic strong lewis acid and tria basic weak brosted acid, तो आपको बताना है, इसमें से answer कौन सा correct है, so इसका answer क्या बनेगा, फटा फट से check करते हैं, इसका answer बनेगा, Mono basic and weak lewis acid, काफे interesting है, मैं आपको बता देता हूँ, यह boric acid है, जो की weak acid है, first of all तो, और actual में यह क् लिख सकते हो, BOH whole trice, लिख सकते हो न, ठीक है, तो यह क्या करता है, जैसे आप इसको पानी में डालेंगे, तो यह क्या करेगा, पानी से एक OH minus iron ले ले लेगा, यानि कि BOH whole 4 बनाएगा, और एक H plus iron देगा, पर यह A की H plus iron देगा, वो भी खुद का नहीं देगा, वो किसका देगा, ठीक है, वो देगा, यह पानी से लेके, तो finally यहाँ पर पानी से आपको H plus मिल रहा है, खुद तो दे नहीं रहा, और actual में इसने क्या किया, OH minus से electron receive किये, ठीक है, तो इसका मतलब, electron receive करने वाली theory कहां होती थी, Lewis acid में होती थी, ब्रोस्ट लोरी में नहीं होती थी, इसका मतलब, यह monobaric है, दूसरा यह weak acid है, और तीसरा है, Lewis weak acid है, तो इस cancer क्या बनेगा, A, next question check करिए, question number 6 कहता है आप से, कहता है solution, which is, 10 raise to power minus 3 capital M, each of Mn plus 2, देखिए, Mn plus 2, Fe plus 2, Zn plus 2, और Hg plus 2, इन सब के आपको concentration दे रहा है, 10 raise to power minus 3, यह काफी confused करने वाला question है, लेकिन straight forward ह बहुत ही असान है, is treated with, is treated with, 10 raise to power minus 16 capital M, sulfide ions, ठीक है, तो आपको यह बताना है, if KSP of Mns, Fes, Zns, and Hgs are 10 raise to power minus 15, minus 27, minus 23, minus 20, and minus 54, respectively, which one will precipitate first, आपको यह बताना है, कि यहाँ से precipitation सबसे पहले किसका बनेगा, तो बच्चे जातर क्या करता है, multiply करना शुरू करता है, इस data को इस data से आपको ऐसा कुछ नहीं करना है, आप खुद ही सोचिए, धीरे-धीरे आप sulfide वाले solution को add कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले precipitation किसका बनेगा, जिसकी KSP की value lowest है, तो आप ज़रा चेक करो, lowest KSP की value कहा है, क्योंकि वही सबसे पहले exceed करेगा, कौन, जो ionic product होता है, व minus 54, तो यह सबसे पहले precipitate होगा, तो इसका answer क्या बनेगा, C, straightforward इसका answer होगा, C, आपको multiply करने की जुरूत भी नहीं, next question check करो, question number, यह आपके 5th और 6 के answers होगा है, जो मैंने आपको explain कर दिये, so चलिए guys, फटा फट से 7th question को check कर लेता है, कहता है, 40 ml of 0.1 M ammonia is mixed with 20 ml of 0.1 M HCl, what is the pH of the mixture, ठीक है, PKP का value दे रखा है, ammonia के लिए 4.74, तो फटा फट से इसका answer बताइए, फिर मैं आपको इसका answer लोग करवाता हूँ, देखे, बहुत simple इसको solve करना, तो यहाँ पर करना क्या था, सबसे पहले आप check करो, जो ammonia है, वो पानी के साथ mix होके क्या बनेगा, NH4 OH, जो की एक weak base है, यह आप लोगों को ध्यान रखना है, अच्छा आप इसके millimoles कितने दे रखे हैं, अगर आपको इसके millimoles निकालने हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, molarity into volume, volume must be in ml, जो की आपको दे रखा है, तो molarity कितनी है, 0.1, ठीक है, और volume कितना दे रखा है ml में, 40, तो यह कितना हो गया है, 4, तो आपके 4 millimoles तो किसके हैं, NH4 OH के, इसी तरह से आप HCl के भी millimoles calculate करो, HCl के millimoles कितने हैं, आपको 2 दिखाई देगे, तो 2 millimoles किसके हैं, HCl के, अब आप खुद सोचो, यहाँ पर जब reaction होगा, NH4 OH का, और साथ में किसका reaction होगा, HCl का, तो यह क्या तो आप जरा चेक करो, यहाँ से हुआ क्या, भई इसका यह reaction जो है, balanced है, और neutralization reaction है, इसका 1 mol, इसके 1 mol से react करेगा, तो actual में HCl के कितने millimoles है, 2, तो इसके भी तो 2 millimoles react करेंगे, तो actual में NH4 OH के, जो की एक weak base है, weak base के आपके पास क्या बच जाएंगे, 2 millimoles बच जाएंगे, guys, this is again so much interesting, 2 millimoles बच गए, weak base के 2 millimoles बच गए, अच्छा, आप NH4 OH, जो की एक salt है, ठीक है, यह जो आपके पास weak acid दे रखा है, उसका conjugate base का ही salt है, तो यह कितना बना, जरा चेक करो, यह salt आपके पास कितना बना, देखिए जरा ध्यान से, यहाँ पर इसके 1 से, इसका 1 बनता गए, जो की एक weak base है, और यहाँ पर यह जो salt है, उसका conjugate वाला, उसके 2 millimoles बन गए, तो यह तो एक buffer solution हो गया, तो अगर आपको buffer solution जो की किससे बना हो, weak base से, और उसके conjugate salt से बना हो, तो आप उसका formula लगा के तुरंत pH का value निकाल सकते हैं, जो की अभी मैं आपको थोड़ी द conjugate salt का आपके पास solution है, ठीक है, तो इसके आप pH कैसे निकलेगा, that is pkb, जिसकी value आपको दे रखिए, plus log of, आप उपर क्या लगाना है, salt का concentration, यह आपको याद होगा, अपो नीचे क्या लगाना है, weak base का concentration, फटा-फट से यह लगा के answer लगाईए, बहुत simple है, इसका answer क्या बन आपको निकालना था, जो कि answer आपका इसका C बनेगा, फटा-फट से आप निकालेए, फिर मैं आपको इसका answer आगे दिखा भी देता हूँ, इतने में हम लोग next question चेक कर लेते हैं, फिर दोनों को एक साथ दिखा दूँगा, ठीक है, so finally question number 8, so चलिए guys फटा-फट से question number 8 को च करते हैं, question number 8 क्या कहता है, the ionization constant for ammonium hydroxide, आपको ammonium hydroxide के लिए ionization constant दे रखा है, ठीक है, add 298 Kelvin, hydrolysis constant for ammonium chloride, ये interesting question है, फटा-फट से का बता ही, इसका answer क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए, hydrolysis constant आपके पास KH का जो value होता है, ठीक है, वो किसके लिए, for a salt, जो किससे बना हो, weak base स बना हो, तो KH का value कैसे निकलेगा, बहुत simple है, that is, kw upon kb, very straightforward, अगर आप एक बार theory देखिए, तो आपको मालूम पढ़ जाएगा, तो kw को आपको kb से divide करना है, 298 का मतलब room temperature हो गया, तो इसका value कितना होगा, 10 raised to power minus 14 को आपको किसे divide कर देना है, kb से divide कर देना है, ठीक है, kb क value कितनी है, 1.77 into 10 raised to power minus 5, आपके पास straightforward answer आजाएगा, तो चलो दोनों question के answer दिखा देता हूँ आप लोगों को, ताकि आप लोगों को idea हो जाए, तो 7th और 8 के answer देखिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, 20 ml लिया, आपने 0.1 लिया, तो millimoles कितने हो गए, 2 millimoles हैं मैंने आपक से, तो यह reaction होगी, यह भी मैंने आपसे कहा था, इसमें से 2 millimoles HCl के, 2 millimoles NH4OH के neutralize कर दें इक दूसरे को, तो यहाँ पर बचेगा, क्या जरा चेक करो, 2 millimoles NH4Cl के बचेंगे, जो कि एक salt है, तो buffer solution के जैसा काम करेगा, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, ठीक है, अब total volume कितना ह हो गया, that is again, आप यह आपने millimoles निकाले, volume कितना हुआ, 40 आपने वो mix किया, 20 आपने वो mix किया, तो 60, 60, तो आपको बस यह ध्यान रखना था, यहीं गलती होती है, so यहाँ पर NH4OH के millimoles है, concentration निकालने है, that is 2 divided by 60, और NH4Cl के भी कितने होंगे, 2 divided by 60, तो आपको क्या करना थ है यहां से, straight forward answer आपको निकालना था, PKB के value दे रखी है, यह तो आपस में cut गया, log 1 का value 0 होता है, 4.97 भी है, POH का value आएगा, 4.74 यह तो POH का value आएगा, pH का value निकालना था, that is 9.26 जो मैंने आपसे कहा था, साथ ही साथ यहाँ पर hydrolysis constant के लिए आपको मैंने कहा था, KH का value क्य 10, अब चलते हैं अगले सवाल पर, now the next question is, again 9th question अच्छा सवाल है, फटा-फट से देखिए इसको, कहता है the dissociation constant for acidic acid and HCN, यह भी बहुत आसान सवाल है, at 25 degree Celsius is this, आपको acidic acid के लिए dissociation constant दे रखा है, यह value आपके पास, ठीक है, यह थोड़ा सा clear कर देता हूं, यह value actually कितनी है, यह value आपकी बन रही है, 1.5 into 10 raise to power minus 5, और HCN के लिए किता दे रखा है, 4.5 into 10 raise to power minus 10, respectively, the equilibrium constant for the equilibrium, आपके पास यह equilibrium दे रखा है, इसके लिए equilibrium constant पूछा है, बहुत आसान है, actually इस reaction का जो equilibrium constant बनेगा, वो इतना आसान है कि आपको क्या करना है, acidic acid, जो कि आपके पास यहाँ divide कर देना है, HCN के equilibrium constant से, simple, अब यह कैसे आया, आप ज़रा guess कीजिए, आपको answer में आगे अभी तुरंत बता देता हूँ, लेकिन आपको इन दोनों values को divide करना है, और answer निकाल लेना है, इतना असान है, तो इसके answer में आपको थोड़ी दिर में दिखा देता हूँ, अगला question सा यहां तीन reaction दे रखी है, in which of the above does H2PO4 minus act as an acid, आपको यह बताना है कि acid की तरह कहां काम कर रहा है, तो आपको यह simple answer करना है, तो फड़ा फट से देखिए, acid क्या होता है, acid वो जो की H plus sign क्या करे, donate करे, simple सी बात है, तो ज़रा पहले example में चेक करो, देखिए, यहाँ पर आपक यह क्या हो गया, conjugate base हुआ ना यह तो, यह तो conjugate base हुआ, हमसे acid पूछा है, तो यह तो नहीं हो सकता answer, second question check करो, यहाँ पर H2PO4 minus ने क्या किया, एक hydrogen donate कर दिया, that's it, तो आपको मिल गया, second वाला तो है, लेकिन third वाले में check करो, H2PO4 minus ने 1 H plus लिया है, तो यह भी नहीं हो सकता, तो इसका answer क्या बनेगा, सिर्फ second, only B answer बनेगा, इसका only second answer आएगा, so चलिए guys, 9th और 10th question के answer को भी check कर लेते हैं, 9th question और 10th question के answers आपको यहाँ पर given है, देखिए 9th question में क्या है, CH3CWH को जब आपने तोड़ा तो वो तूटेगा, ऐसे, ठीक है, और अगर उसके लिए आप dissoci dissociation constant लिखने जाओगे, तो उसको लिखोगे, ऐसे, जिसकी value दे रखी है, इसी तरह से, एटCN को भी आप इस तरह से तोड़ोगे, और उसके लिए dissociation constant भी इस तरह से लिखोगे, suppose ही हमारे पास first reaction है, और suppose ही हमारे पास second reaction का है, और यह हमारे पास third reaction, अब आप सोचो first और second स third कैसे आएगा, जब first में से minus कर दोगे second को, ठीक है, तो उनके dissociation constant में भी relation यही होगा, that is equals to third, तो यहाँ पर क्या होगा, third का जो आपको k निकालना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, first के k से second के k को divide करना पड़ेगा, minus है, इसका मतलब dissociation constant डिवाइड होगे, अगर plus हो जाता है, तो यही मैंने आपसे कहा था, इसका answer straight forward यह बन गया, और 10th question का answer मैंने आपको already explain कर दिया, so चलिए guys, first question देख लेता है, फड़ा फड़ से another first question is, जो की aims 2012 का question है, कहता है, आपसे which of the following crystal does not exhibit frankal defect, यहाँ पर ऐसा कौन सा crystal है, जो की frankal defect नहीं दिखाता है, वो आपको पताना है, तो फड़ा फड़ से अपना answer लोग कीजिए, फिर मैं आपको answer बताता हूँ, वीडियो को post कर लिजे, so finally इसका answer बनेगा C, अगर आपने C लगाया ता बिलकुल सही है, देखिए AGBR तो ऐसा है, जो की frankal defect की दोनों दिखाता है, लेकिन KBR ऐसा है, जो की frankal defect नहीं देता है, so answer बनेगा इसका C, next question चेक करिए, question number 2 क्या है, जो की AIMS 2013 का question है, कहता है आप से, what is the coordination number of sodium Na2O, इन Na2O, ये question बहुत बार पुछा गया है, फड़ा फट से आप इसका answer करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ, so चलिए इसका answer बनेगा B, अगर आपने B बताया तो बिल structure है, और इस case में, जो oxygen होता है basically, वो तो आपके कहा होता है, corners पे और यहाँ पर face center पे, जबकि आपका जो sodium होता है basically, वो tetrahedral voids में होता है, so यहाँ पर tetrahedral voids में आपको ध्यान देखना है, tetrahedral void में अगर आप एक रख रहे हो, किसी भी एक cation को, तो इसको कितने आयन घेर र कहाता है कि KBR exhibit नहीं करता है, तो मैंने आपको बता दिया, KBR exhibit short key, but not frankal defect, दूसरा, NA2 का structure होता है, उसमें O2 आयन जो है, वो FCC पे deposit होता है, जबकि NA plus कहां पर होता है, basically tetrahedral voids में होता है, तो tetrahedral voids में इसका मतलब coordination number उसका कितना होगा, 4, next 2 questions check कर लेते हैं, फदा फद से जो आप से पूछा, यह जो diagram दिया है, उसके इसाब से कौन सा defect होआ, यह बहुत अच्छा सवाल है, तो फड़ापट से देखिए, ज़रा ध्यान से देखो, जो boxes बने हैं, इस box में क्या आना चाहिए, NA plus, ठीक है, जो कि गायब है, अच्छा, इस box में क्या आना चाहिए, NA plus, ज तो यह आपका जो गायब होने वाला जो सीन होता है, वो शौट की के अंदर होता है, शौट मतलब कम होगा है, क्या बराबर कम होगा, उसको शौट की defect बोलता है, प्रेंकल में कुछ ऐसा सीन नहीं होता, इंटर सीचल में चले जाते है, तो एक्छल में इसका अंसर बनेगा D अगर आपने D लगाया तो बिल्कुल सही है, नेक्स कोशन एंस 2015 का क्वेशन है, देखे क्या कहता है, इफ Z is the number of atoms in a unit cell that represents the closest packing sequence ABC ABC, then the number of tetrahidal voids in the unit cell is equal to, अच्छा सवाल है, ये ABC ABC packing किसकी होती जरा सोचिए, वीडियो पोस करके अपना आंसर लोग करनीजे, वैसे भी NCIT में स सिदे भी आंसर कर सकते है, अदर्वाइस ABC ABC packing किसकी होती है, तो FCC की या फिर CCP की, ठीक है, तो ये जो packing है, ABC ABC packing होती है, तो इसके अंदर जो आपके पास tetrahidal voids होते हैं और double होते हैं, इन दोनों answers के दर्शन करा देता हो, ना दा answer these questions are, now these are the answers, now if the solid of type A plus and B minus equal number के tie-in and anion, then this type of defect is called short की, next question है, in a closest, in a close packed structure, CCP, FCC और HCP, number of total voids क्या होते हैं, double होते हैं, यह आपको पहले से पता है, अगले दो सबाल चेक कर लेते हैं, फिरा फिर से, जो की DPMT 2019, 2009 का question है, Delhi PMT 2009 का question है, देखें यहां पर question number 5 क्या कहता है, a compound contains two type of atoms, atom X and atom Y, it crystallizes in the cubic lattice with atom X is at the corner, अब आप सोचिए कि आपके जो corner है, वहाँ पर तो atom X लगा हुआ है, तो अगर आप यहां पर एक atom X है, तो उसका सिर्फ 1 नेट पार्ट ही unit cell के अंदर होता है, तो अगर सारे corner occupy की हैं, तो total corner कितने होते हैं, 8, तो इसका मतलब X तो कितना है, 1, so X to 1 है, ठीक है, और आप आगे देखिए, the unit cell, and the atom Y is at the body center, और सिर्फ body center के अंदर Y है, और सिर्फ body, अगर unit cell के body center के अंदर Y है, तो Y भी एक ही हुआ, तो इसका answer तो straight forward क्या बन गया, C, अगर आपने C लगाया तो आप बिल्कुल सही है, answer to this question is C, और अगर आपने C लगाया तो आप plus 4 के located in, located in CAF2 crystal respectively at face centered cubic latest point and in, आपको बताना है यहाँ पर कि CAF2 में CA plus and F minus, CA plus 2 and F minus कहां कहां located होते हैं, यह तो होता है, face centered में, तो F minus कहां होता है, तो F minus state idle voids में होता है, simple सी structure है, इसका answer A बनेगा, अगर आपने यह लगाया तो बिल्कुल सही हो, दोनों के answer के दर्शन करा देता ह इसको बोलता है, इसको बोलता है, fluoride structure और यह बहुत ही famous structure आपको दीख भी जाएगा, तो फड़ा फट से देखिए, यह तो हो गया, XY answer जो मैं आपसे कहा था, और CF2 structure में, CA plus Ion कहां होते हैं, present होते हैं, सभी corner पे, and center of the faces, and F minus कहां होते हैं, detailed voids में, ठीक है, तो फड़ा fraction of total volume occupied पूछा है, अब simple cube में आपको सबको पता है, simple cube में atom कहां होते हैं, सिर्फ और सिर्फ कहां होते हैं, corners पे, और हमको सबको पता है कि corner होते हैं, total art, और एक atom one-eighth part ही occupy करता है, तो total atom कितने हो गए, one, और हमें पता है कि एक atom क्या होता है, spherical होता है, और उसका अगर मैंने radius r मान लिया, तो बताइए आप एक atom के respect में total volume कितना हो गया, that is 4 by 3 pi r cube, यही तो हुआ, अगर r में आपने क्या माना है, अगर r आपने उसकी radius मानी है तो, तो यह volume जो है occupy कर रहा है, कौन atom, और total volume कितना जरह सोचिए, यहाँ पर total volume, अगर मैं इसकी edge length को a मान लूँ, तो total volume जो आपके पास available है, वो है a cube, और हम simple unit के लिए जानते हैं कि यहाँ पर सबको पता है कि a is equals to क्या होता है, twice of r, तो यहाँ पर total volume कितना हो गया, r के respect में, that is 8 r cube, सही है, तो यहाँ पर fraction कितना हो गया, जरह चेक करो, तो अगर आपको fraction पूचा है, तो fraction कितना हैगा, आपको इस data को divide कर देना है, 4 by 3, 5 r cube को आपको divide कर देना, किस से, 8 r cube से, तो finally अगर आपने इसके divide कर दिया, तो r cube से r cube cancel हो गया, 4 to 8 होता है, तो कितना आगया, 5 by 6, दोदा answer to this question is B, 5 by 6, इस answer के दर्शन में आपको आगे करा दूँगा, बट इसका answer क्या बनेगा, 5 by 6 जो मैंने कहता है, what is the percentage of volume of this lattice is empty space, आप से पूछा, empty space बताना है, ठीक है, the percentage of volume of this lattice is empty space, तो देखिए, बहुत अच्छा सवाल है, फटा फट से आप बदाए इसका answer क्या बनेगा, तो आपको clear कर देता हूँ, अगर आप लोग यहाँ पर बात करें, BCC की, तो यहाँ पर 68% occupied होता है, त 32%, किसका answer बनेगा, B, अगर आपने भी लगाया तो आप बिल्कुल सही है, दोनों question के answer के दर्शन करा देता हूँ, यह देखिए, पहला जो सवाल था, वो इस तरह से होना था, जो मैंने आपको करके दिखा दिया है, 5 by 6 answer आएगा, और दूसरा, BCC के अंदर 68% होता है, तो remaining empty कितना होता है, 32%, so चलिए गाइस, last two questions ले लेते हैं, number 9th question क्या कहता है, if A stands for edge length of the cubic system for simple body centered and face centered, then the ratio of the radius of the spheres in the system are respectively, यह अच्छा सवाल है और simple question है, फड़ फड़ से आप इसका answer करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ, देखिए, simple के लिए, simple के लिए हम लोग बात करें, तो हमक कि R is equals to क्या हो गया, A by 2, ठीक है, so R is equals to A by 2 for simple, उसके बाद हम लोग बात करते हैं, body center के लिए, so body center के लिए क्लिए क्या होता है, जरा याद करो, that is 4 R is equals to root 3A, ठीक है, so finally R is equals to कितना हो गया, root 3A by 4, याद है आप लोगों को, यह आपने निकाला होगा, ठीक है, NCRT में भी given ह कैसे दिया होता है, और last रही है, face center, तो face center के लिए होता है, 4 R is equals to root 2A, so finally R is equals to कितना हो गया, root 2 A by 4, या फिर R is equals to क्या कह सकते है, A by 2 root 2, तो फड़ा फट से इसका answer देखे, क्या बनेगा, इसका answer बनेगा, A, अगर आपने A लगाया तो आप बिलकुल सही है, so चलिए गा, इस last question ले लेता है, फड़ा फट से 10th question के आप पूछा है, A, B crystallizes in a body center cubic lattice, with is length A, equal to 387 picometer, the distance between the two oppositely charged iron in the lattice is, A, 52, 2010 का question है, फड़ा फट से आप इसका answer करिए, फिर मैं आपको इसका answer बताता हूं, so देखे, actually scene कुछ ऐसा है कि body center का example होता है, आपके बास cesium chloride है, यह तो आपको प अब आप दिमाग लगाईए यहाँ पे, कि आप से पूछा क्या है, आपको age length दिया हुआ है A, जिसकी value आपको दे दी, तो आपको पूछता है के time on rain के बीच का distance, यानि कि यह अगर आपके पास मैं unit cell बोलू, so यहाँ पर scene कुछ ऐसा है कि इस unit cell में बीचों बीच, यानि क कि यहाँ पर cesium है, और यहाँ पर आपके पास क्या chlorine, so यह chlorine हो गया और यह cesium है, तो finally scene कुछ ऐसा है कि आपको इसके जो center point और इसका जो center point है, इन दोनों के बीच का जो distance है, वो आपको निकालना है, ठीक है, तो फटा फटा फटेस इस आंसर दीजे, फिर मैं आपको इसका बताता हूं, तो चलिए इनका आंसर का धर्शन करा देता हूं, now the answer of this question is, देखिए, for body center, latest descent between the two positively charged ions, देखिए, वो कितना होता है, that is, d is equals to root 3a by 2, यानि कि actually mean क्या जरा, देखो, actually यहाँ पर diameter पूछ लिया गया न, पहले radius होता, तो यहाँ पर diameter पूछ लिया गया, तो बहु is equals to root 3a, यह तो होता है, 4r is equals to root 3a, एक्चुल में केटायन और रनायन का size equal होता है, इसलिए हम लोग कह सकते है, केटायन और रनायन का radius almost equal है, तो आपसे 4r is equals to root 3a, और आपसे पूछ है, 2r की value, ठीक है, यानि कि आपको diameter पूछ लिया गया, so 2r is equals to क्या होगा, that is root 3a by 2, तो उसकी value उठाके रख दी गई, और 335 answer आगया, so यह इसका answer बनेगा, तो finally 335 इसका answer है, यानि का answer इसका बनेगा, D अगर आपने D लगाया तो बिल्कुल सही है, यह रहा आपका solution, तो first question क्या है, जरा check कीजिए, कहता है, the vent of factor for 0.1 M B A NO3 whole twice solution is, आपको vent of factor यानि कि I का value दे दिया, ठीक है, so I का value कितना है, that is 2.74, ठीक है, so finally आपसे पूछता है कि degree of dissociation क्या होगा, तो यह अच्छा सवाल है, तो preferences का answer दीजिए, तो देखिए, आपका answer क्या आता है, फिर मैं आपको इसका answer बताता हूँ, एक्छल में इसका answer बनेगा, B 87%, अगर आपने 87% निकाल है, तो बिल्कुल सही है, फस्टो फोल तो dissociation होगा, क्योंकि यहाँ पर एक salt दे रखा, आपको B A N O 3 whole device, अब देखिए, ज़रा यह तूटेगा तो कैसे तूटेगा, एक तो B A प्लस आयन देगा आपको, और साथ में क्या देने वाला है, आपको 2 N O 3 minus 2 minus आयन देने वाला है, ठीक है, यहाँ पर सबसे पहले यह सोचिए, कि actual में यह total कितने आयन दे रहा है, एक तो B A प्लस और दूसरे 2 क्या दे रहा है, N O 3 minus, तो total N का value कितना होगा है, यहाँ पर 3, ठीक है, I का value आपको given है, that is 2.74, तो आप सीधा dissociation के लिए formula लगा सकता है, degree of dissociation for alpha is equals to I minus 1 upon N minus 1, यह simple सा formula है जिसमें value को put करना है, I का value रख दीजे, so alpha is equals to how much I की value कितनी है, 2.74, ठीक है, minus क्या कर देना है, 1 divided by N की value कितनी है, 3 minus 1, तो जब आप इसको solve करेंगे, इसका answer कितना हैगा, into क्या करना है, 100, ठीक है, तो 100 से जब आप इसको multiply कर देंगे, तो into 100 करने पर आपका कितना answer आएगा इसको एक करने का तरीका यह है, जो सीधे formula से कर सकते हो, दूसरे एक तरीका और है, जो हम आपको आपको आगे बता दूँगा, second question के तरह move करते है, दोनों question के answer, एक साथ check करेंगे, जो next question है, वो काफी जाधा interesting question है, कहता है, during a depression of freezing point, in a solution, following an equilibrium, आपको यह बताना है, freezing point के time प liquid solute, solid solvent, बहुत अच्छा सवाल है, और simple question है, theoretical question है, और जिसमें आपको without wasting any time, 10 second में इसका answer कर सकते हैं, अगर एक्जाम में आता है, तो और यह पूछा गया question है, ठीक है, I think AIPMT 2006 का question है, so देखिए यह इसका answer क्या बनेगा, तो एक्चल में इसका answer बनेगा, तो बताइए, आपको आता है क्या, so finally, इसका answer बनेगा A, अगर आपने A लगाया, तो आप बिल्कुल सही है, क्योंकि solute जो होता है, आपने पढ़ा होगा, solute का कुछ नहीं विगड़ता है, solute जो है, ना तो वो जमता है, ना भोईल होता है, तो जो कुछ भी होता है, solvent का होता है, तो यह इसका answer है, it's a quite interesting question, next question जै करते है, यह इनके answers होगे, जो मैंने आपसे कहा था, first question को आप इस तरीके से भी कर सकते है, आप यहाँ पर क्या कीजिए, यह तरीका है वैसे, by the way, ठीक है, formula निकाल लेगा, अगर आपको, अगर आपको formula याद है, that is, I is equals to क्या था, याद करो, sorry, alpha is equals to क्या था, alpha is equals to I minus 1 upon N minus 1, actually वो इसी process से आया है, आप गर आप चाहो तो यह process से भी कर सकते हो, जो मैंने आपको second question का answer बताया है, वो मैंने आपको clear कर दिया, third question की तरफ move करते है, यह third question तो बहुत interesting question है, कहता है, the degree of dissociation, ठीक है, alpha या A, इसको कुछ भी हो लिए, of a weak electrolyte AX plus A AX BY, ठीक है, is related to went of factor I by the expression, it's a quite interesting question, देखे, simple है, आप जरा सोचिए कि AX और BY को जब आप यहाँ पर dissociate करेंगे reversibly, क्योंकि यह weak है, तो कैसे टूटेगा, X of A plus, ठीक है, और plus हात में क्या होगा, Y of B minus, इसी तरह से टूटना है, तो T is equals to 0 पर आप माल लोग किये कितना है, 1, ठीक है, 0 है, तो यह कितना होगा, 0, यह भी 0 होगा, क्योंकि time तो अभी शुरू हुआ है, और dissociation चालो ही नहीं हुआ है, equilibrium point पर कितना होगा, तो equilibrium point पर माल लेते कि 1 में से इसका कितना चला गया, 1 में से suppose, degree of dissociation A बाना है, तो A चला गया, यह आपको given है, देखे, यहाँ पर इसका कितना बनेगा, YA, बहुत simple है, तो अगर आपको यहाँ पर went of factor I निकालना है, तो आपको क्या करना है, equilibrium condition पर आपको देखना है, कि यहाँ पर total molecule कितने है, divide by initial condition में total molecule, उसको divide कर देना है, so finally I is equal to क्या बना, 1 minus A, ठीक है, plus XA, और plus में क्या करना है, YA, ठीक है, और initially आप यहाँ पर एक ही value निकालो कि तो क्या होगा, क्या answer निकलेगा, बड़ा फट से आप बताइए, so इसका answer actually D बनेगा, अगर आप चाहो तो calculate कर सकते हो, so चलिए guys बड़ा फट से 4th question चेक कर लेता है, 4th question क्या कहता है, the freezing point depression constant for the water is 1.86, if 5 grams of Na2SO4 is dissolved in 45 grams of H2O, the freezing point changed by 3.82 degree Celsius, ठीक ह यहाँ पर dissociation हो रहा है, फिर से, तो आपको calculation कैसे करनी है, जरा सोचे, यहाँ पर change in freezing point, delta TF का value किसके एकवल होता है, that is IE, ठीक है, into small m, that is molality, into क्या करना है, KF, तो आपको जरा ध्यान से इसको देखिए, यहाँ से IE का value आपको calculate करना है, so finally event of factor I is equals to क्या होगा, delta TF, ठीक है upon capital small m into क्या करना आपको, KF, तो आपको KF का value given है, देखिए, यहाँ पर यह KF का value आपको given है, this is KF, ठीक है, और साथ ही साथ आपको delta TF का value given है, यह आपका delta TF, ठीक है, so finally delta TF है, KF है, और small m का value आपको निकालना है, small m का molality, that is moles of solute per kg weight of solvent, isn't it, यही तो था, तो finally आपको moles of solute निकालने है, solute आपको 5 gram दे रखा है, उसको, यानि moles कैसे निकाल लोगे, that is given mass by molar mass, molar mass आप NA2SO4 का रख दीजे, और साथ में क्या रखना है, आपको weight of solvent, उसको आपको kg में रखना है, तो आपको क्या करोगे, 1000 से 1 gram में दे रखा है, उसको 1000 से डिवाइट कर लेना, यहां से molality निकल जाएगा, इस molality के value का आप यहां पर रख दीजे, delta tf का value गिवन है, और kf का value भी गिवन है, यहां से i का value निकल के आ जाएगा, तो फड़ा-फड़ से आप calculate करिए, फिर मैं आपको बताता हूँ, चली, दोनों question के answer कर लेते हैं, इनके solutions मेरे पास है, so finally, यह है solution, So, देखे, i का value निकल के आ रहा है, 2.63, यह delta tf का value था, जो मैंने आप से कहा था, delta tf क्या होता है, i into kf into m, यहां से calculate करा, तो i का value कितना आ गया, 2.63, ठीक है, finally, ऊपर वाला question भी देख लो, इसका value क्या बनेगा, इसका answer आएगा, यह, अब कैसे आया, उसको मैंने हापर solve क कर दिया था, ठीक है, और यह, उसका solution रहा, So, चलिए, guys, fifth question को check करते है, फड़ापर से पढ़ते हो, उसको क्या कहता है, the elevation in boiling point for 13.44 grams of cocl2, ठीक है, dissolved in 1 kg, आपको सीधे weight दे दिया, 1 kg, of water as a solvent will be kb का value दे रखा है, यह तो बहुत ही straightforward question है, आप से elevation in boiling point पूछा है, that is delta tb का value प 2 के respect में देखे, तो i का value कितना होगा, that is 3, kb का value आपको given है, that is 0.52, ठीक है, और साथ ही साथ आपको क्या करना है, यहाँ पर m का value रखना है, m का value कैसे आएगा, that is given mass of solute, that is 13.44, यह given mass है, molar mass आपको दिया हुआ है, that is 134.4, यह molar mass है, और साथ में आपको weight to 1 दिया हुआ है यहाँ से straightforward answer आजाएगा, calculate करिए और इसका answer निकालिए, आपको मैं answer आगे बता देता हूँ, तो यह तो बहुत ही straightforward question था, कई बार simple question भी आ जाते हैं, जातर आपको ऐसे question देखने को मिलेंगे, 6 question चेक करिए, quite interesting question कहता है, during the osmosis, the flow of water through semi-permeable membrane is, आपको यह बताना है कि semi-permeable membrane में कहां से कहां कैसे होता है, तो देखिए, सबसे पहले तो solvent ही flow होता है, solute का flow semi-permeable membrane से होता ही नहीं है, ठीक है, यह solute के particles बड़े होते हैं, दूसरा इसका answer क्या बनेगा, तो बहुत अच्छा सवाल है, जो कि AI-PMT में आ चुगा है, 2004 का I think question है यह वाला, तो इसक answer क्या बनेगा, फटा-फट से बताइए, तो इसका answer बनेगा A, देखिए, from both sides of semi-permeable membrane with unequal flow rates, unequal flow से water, जो है, दोनों तरफ flow होता है, तो यह इसका answer है, तो चलिए, दोनों question के answer के आप लोगों को दर्शन करवा देता हूँ, now the fifth question answer is, this is your fifth question's answer, I का value 3 है, delta TB का value आपको निका कर लिया होगा, ठीक है, तो finally, इसका answer क्या बनेगा, जरा चेक कर लो, C answer बनेगा, ठीक है, और नीचे वाले question को मैंने आपको बता दिया है, कि six question का answer क्या होगा, अब चलते है, 7th question की तरफ, कहता है, 0.002 small m aqueous solution of an ionic, an ionic compound, आपको यह ionic compound दे रखा है, ठीक है, और यह complex compound है by the way, freezes at this, आपको, आपको क्या दे रखा है, basically freezing point दे रखा, the number of moles of ion, which one mole of ionic compound produces in water will be, आपको यह बताना है, एक्चल में यहाँ पर ion, यानि की n की value कितनी होगी, ठीक है, यानि की आप कहें, अगर यह पूरा dissociation होता है, dissociate होता है, तो I का value पूच रहा है, straight forward बात यह है, यहा बहुत आसान है, आपको देखिए, यहाँ पर Tf का value दे रखा है, ठीक है, और small M का value भी दे रखा है, और kf का value भी दे रखा है, टेक्चल में आपको क्या करना है, delta Tf is equals to, that is, I into kf, into क्या करना है, small M, आपको kf की value दे रखा है, M का value दे रखा है, I का value निकालो, approximately I, जो है, वो nk equal आएगा और यहीं आपके पास क्या number of ions तो फड़ा फड़स की calculate करो iq value कितनी आते ही फिर मैं आपको इसका answer बताता हूं इतने में next question भी check कर लेता है जो की again बहुत अच्छा सवाल है theoretical question इसमें से काफी पूछा आता है जिनके answer देना आसान होता है ठीक है अगर आपको अच्छे से knowledge हो तो क्या कहता है जरा देखिए कहता है an aqueous solution is one molal in ki आपको ki का aqueous solution त्यार किया आपने वो कितना है one molal ठीक है which change will cause the vapor pressure of the solution increases आप इसमें ऐसा क्या करो कि आप पर vapor pressure increase हो जाए तो जरा सोचो आप क्या करोगे अच्छा addition of an a2SO4 नहीं ऐसा क्यों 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 अगर आपने यह डाल दिया तो वो क्या करेगा vapor pressure को relative lower कर देगा बजाए बढ़ाने के ठीक है क्योंकि आप डिसोसेशन होगा अगर यह बढ़ा तो relative lowering बढ़ेगी vapor pressure आपको increase करना है घटाना नहीं है सेम इसके साथ भी होगा अगर आपने किया ही ओड डाल दिया तो किया ही तो क्या होता है यह क्या है क्या है यह क्या है वोलेटाइल नहीं है तो यहाँ पर जो water है वो तो कम से कम volatile हो जाएगा तो vapor pressure तो बढ़ी जाएगा तो C इसका answer है और यह बहुत अच्छा सवाल है अगर आपने क्या किया नोन वोलेटाइल सोल्यूट और बढ़ा दिया जिससे रिलेटिव लोबरिंग आ जाएगी वेपर प्रेशन में इसका answer सी बनेगा नेक्स कोशिन चेक करो और यह इनके नोन आइडियल में कैसा है नेगेटिव और पॉजटिव काफी अच्छा सवाल है फड़ा फट से आप बताईए फिर मैं आपको इसका answer बताता हूं बहेव लाइक नियर आइडियल नू नू ऐसा नहीं है आईडिल के जैसा बहेव नहीं करता है ठीक है क्यों देखिए इथ इसका answer बनेगा डी चोज पॉजटिव डिएशन फ्रों दा रोल लो डी अंसर बनेगा और अगर आपने बताया तो बिल्कुल सही है लास्ट क्वेसिंग नमबर 10 वें 20 ग्रैम्स ओ यह क्या है नेफ्थॉनिक एसे जिसका फॉर्मला आपको घिवन है इस डिस डिसल्ट बहुत ही straight forward question है तो यहाँ पर delta tf का value किसके एकवल होगा that is i into kf into small m तो आपको i का value आपसे पूछा क्या है तो i का value आपसे पूछा है तो वो क्या होगा delta tf upon क्या करना आपको kf into m और यह question काफी बार पूछे आते हैं यहां से delta tf का value आपको given है यह आपको kf का value भी given है व आपको इसके molar mass से divide कर दो फाइनल यहां 50 gram दे रखा है इसको 1000 से divide करो क्योंकि kg में रखना है जिससे हमका value निकल जाएगा उफट अपट से i का value calculate करके बताओ इन दोनों answers के मैं आपको दर्शन करवा देता हूँ 9th question answer is 9 question answer यह बनता है solution of acetone ethanol positive deviated होता है और 10th question का answer यह रहा जिसका screenshot लेके आप देख सकते हैं यहां पर आएका value 0.5 होगा ठीक है तो इसका answer आएगा 0.5a question क्या कहता है the sequence of ionic mobility this is so much important again ionic mobility in aqueous solution is यहां पर आपको यह बताना है कि यहां पर ionic mobility कि सबसे ज़्यादा होगी order बताना है अपना answer लोग कर लो फिर मैं आपको बताता हूँ so क्या guys आपके अपना answer लोग कर लिया तो मैं आपको बता हूँ so actually में इसका answer बनेगा भी यह कैसे हो गया आपको actually aqueous solution में पूछा है यह काफी interesting है क्योंकि यहां पर सबसे छोटा size किस ion का है sodium का तो जैसे ही यह sodium ion aqueous solution में जाएगा तो होगा कुछ यूँ कि actually यह hydrated हो जाए देंगे तो इसकी size जो है iron की size तो छोटी है लेकिन hydrated iron की size बहुत बड़ी हो जाएगी क्योंकि छोटी size होने की वज़े से जादा से जादा water molecule जो है वो इसको घेरना शुरू कर देंगे अगर घेर लेंगे तो यह इतना mobile फिर नहीं रह जाएगा इसका मतलब सबसे जादा mobile क कि तो एने प्लस सबसे बड़ा हो जाएगा क्योंकि सबसे जादा water molecules को घेरेंगे तो इसका मतलब यहां पर सबसे जादा आइनिक mobility एकुबस सॉल्यूशन में सीजियम आइन किये फिर उसके बाद rubidium किये उसके बाद potassium किये और उसके बाद sodium की है यहां बच्चे गलतिया ऐसे करते हैं कि उनको लगता है कि सबसे बड़ा आइन तो कैसे इतना mobile हो सकता है लेकिन एकुबस सॉल्यूशन में पूछा गया है आपसे इन दोनों की आंसे में आपको आगे भी चेक करा दूंगा next question जो आपसे पूछा है वह बहुत interesting again कहता है एए फिम्टी 2009 का question है क्या कहता है the equivalent conductance of m by 32 isn't it यह molarity दे रखी of solution for a weak monobasic acid is 8 moho centimeter square gram equivalent inverse and at infinite dilution is 400 moho centimeter square gram equivalent inverse the dissociation constant for this weak acid यह काफी interesting question है और बहुत बार पूछा जाता है देखो dissociation constant जो होता है कि वो weak acid के लिए होता है c alpha square upon 1 minus alpha यह सब चीज़ें आप equilibrium में पढ़ लेते हैं अब यहाँ पर भी आपको सिखाए जाती है अब यहाँ पर अगर आपको conductance के respect में alpha निकालना है so alpha का value होता है the equivalent conductance at any instant divided by the equivalent conductance at zero concentration यह infinite dilution जो यहाँ पर लिखा हुआ है सब को करना कुछ नहीं था यहाँ पर देखो any instant पर तो 8 दे रखा है infinite dilution पर 40 दे रखा 40 नहीं है 400 है यहाँ पर जब इसको calculate करोगे तो 0.02 आ रहा है साफी दिखाई दे रहा है उसके बाद आपको ज़रा धान से देखो यह value जो है एक से बहुत छोटी है तो इसका मतलब क्या हो गया कि alpha को neglected कह सकते है तो यहाँ पर नीचे वाले factor को 1- alpha को approximately 1 के एकबल मान सकते है क्योंकि alpha बहुत छोटा है तो यहाँ से के किसके एकबल आ गया C alpha square तो आपको बस C के value दे रखिए कितनी है 1 by 32 यह value आपको given है into alpha की square करनी थी आपका alpha कितना है 0.02 की square करनी है तो actual में जो आप इसको solve करोगे तो इसका answer बनेगा B तो अगर आपने B निकाला है तो plus 4 mark हो गए आप दोनों इनके answers को मैं check करवा देता हूँ चलो यह देखो यहाँ पर लिखा भी है more hydration if smaller size of cation more hydrated iron size अगर size जितना cation का size छोटा होगा hydration उतना ही ज़ादा होगा मतलब hydrated iron का size उतना ही ज़ादा होगा और mobility उतनी कम होगा यह मैंने आपको बताया था दूसरा solution यहाँ पर यह मैंने आपको करके दिखाया था यह solution आपके सामने लिखा हुआ है और इस तरह से इसका answer निकलना था तो यह दो question होगा है फड़ा फट से अगले दो सवाल ले रहते हैं फड़ा फट से चलो next question जो की aims 2006 का question है क्या आपको यह आता है फड़ा फट से पढ़ो जिसको आता है वो answer करो लोग करो उसके बाद मेरा answer सुनो कहता है the charge required for the reduction of one mole of MnO4 minus 2 Mn plus 2 बहुत आसान सवाल है आपको answer अगर लोग कर लिया हो तो फिर मैं बता हूँ फटा-फट से चलो इसका answer बनेगा B अब यह कैसे आया बहुत simple है आपको कितना charge यहां पर जितना change आता है उतना ही आपको देखना होता है यहां पर जितना charge required है तो अब जड़ा चेक करो Mn की oxidation state में change कितना आया है यहां पर 1 mole दिया है तो 1 mole होगा ना यहां पर Mn यहां पर है plus 7 oxidation state पर जबकि यहां पर है plus 4 oxidation state पर जड़ा चेक करो total change oxidation state में कितना आ रहा है तीन का तो यहां पर तीन के respect में मतलब 3 mole electron चे रहेंगे तो energy total charge कितना हो गया तो simple है तो आपको इन questions पर कुछ नहीं करना होता है change in oxidation state चेक करना होता है तो उससे आपका आसानी से अंसर आजाएगा मतलब क्या है कि उतने electron उतने mole electron उसने लिए तो उतनी energy आपको चाहिए या उतनी electricity आपको चाहिए यह 2006 का question है simple सा चोथा जो question हो भी प्रिलिम में पूछा गया है 2010 का question है यह काफी अच्छा सवाल है देखो कहता है for a reduction of silver iron with copper metal at the standard cell potential was found to be this ठीक है काफी interesting है silver और copper का आपने एक cell बनाया और उनका reduction potential standard वाला 25 degree Celsius पर आपका कितना आ रहा है 0.76 तो पूछता है the value of standard Gibbs energy बहुत आसान सवाल है ज़रा ध्यान से चेक करो first of all तो आपको पता है कि यहाँ पर silver iron है तो ag plus उसका आपने copper से reaction करवाया ठीक है तो यहाँ पर copper किसमें convert हो गया cu plus 2 में और जो ag हो reduce हो गया यही equation बनेगा इसको आप balance करो सबसे पहले तो क्योंकि यहाँ पर क्या है यहाँ पर charge balance नहीं है इस तरफ charge एक उस तरफ 2 तो यहाँ पर 2 लगा दूँ उसके बाद यहाँ भी 2 लगा दूँ तो आप बताईए कि actual में यहाँ पर total electron कितने transfer हो रहे है यह देखिए यहाँ पर उसने 2 electron silver ने लिये क्योंकि 2 है और इसने 2 दिये तो copper electron इसने दे दिये तो यहाँ पर 2 electron lose किये तो यहाँ number of electron की value कितनी हो कि 2 अब चलता है Gibbs energy के formula पर बहुत आसान है यह तो पता है अब कुछ बचा नहीं है minus n की value कितनी है 2 f की value होती है 96500 और e0 की value आपको उपर दे रखिए 0.46 तो इसको आप calculate कर लो आपका answer आ जाएगा and the answer of this question is kilojoule में answer है minus में है minus 100 दिखी रहा है that is B so actually में इसका answer बनेगा B अगर आपने B निकाला तो कि plus 4 mark इमानदारी सब्सक्राइब गलत किये तो minus 1 इन दोनों की answers में आपको आगे दिखा दोगा next question काफी interesting question है और जातर बच्चे इसमें confusion में रहते हैं कि हमें करना क्या है तो ज़रा ध्यान से इसको देखिए बहुत बच्चे इसमें मुझसे सवाल पूछते रहते हैं तो आपको answer देता हूँ देखे सबसे पहले आपको E not Fe plus 2 से Fe का value दे रखा है E not Fe plus 2 से Fe ये आपको reduction potential दे रखा है जब आप Fe plus 2 से Fe पर जाते हो दूसरा आपको Fe plus 3 से Fe पर जाने के लिए reduction potential भी दे रखा है तो ये concentration cell होँ बेसिकली जो नया बन रहा है और उसका potential ये दे रखा है आपको दिखाई दे रहा है एक तो ये data given है जिसमें reduction potential दे रहा है plus 2 से plus का और plus 3 से plus का अब जातर बच्चे सोचने लगते है कि यहाँ पर इसको Gibbs से solve करना पड़ेगा नहीं आपको Gibbs बाला formula तभी लगाना होता है जब आपको तीसरा cell पूछा और उसमें कोई electron दिखे हो तो देखिए आपको क्या पूछा the standard EMF of reaction इस reaction के लिए आपको बताना है कि EMF किता होगा आप देखिए जिसके लिए पूछा है क्या उसमें कोई electron दिखाई दे रहा है क्या आपको नहीं तो आपको सीधे सीधे करना होता है इन सवालों को आपको इसके लिए क्या formula लगाना होता है that is E note of cell is equals to E note of oxidation potential plus E note of reduction potential यही करते हो आप आपको पता होना चीए और actual में बस जिसका oxidation हो रहा है जरा उसको चेक कर लो जिसका reduction हो रहा है जरा उसको चेक कर लो तो आप देखो यहाँ पर गोर से देखो आप दोनों data's को देखो यह देखे इसका reduction potential बहुत ही कम है इसका मतलब इसका reduction तो नहीं हो सकता तो इसका तो oxidation होगा तो हमने decide कर लिया तो actual में इसका oxidation होगा तो इसका oxidation potential कितना होगा इसका reduction potential दे रखा आपको कितना ये देखो दुबारा बोल देता हूँ, इसका reduction potential minus में है, देखिए गोर से, दिखरा है, इसका reduction potential plus में है, actual में फिर इसका तो होगा oxidation, क्यों क्योंकि इसका reduction potential minus में है, इसका reduction नहीं हो सकता, और इसका होगा cell में reduction, तो चलो, तो cell कैसे बनेगा, सबसे पहले तो Fe, जो है Fe plus 2 में जाएगा, और यहाँ पर यह देखिए salt bridge, और उसके बाद यह जो Fe plus 3 है, वो किस में convert होगा, Fe में, तो यह आपका पूरा cell हो गया, इसको concentration cell गोलते हैं, तो करना कुछ नहीं है, जिसका oxidation हो रहा है, उसका oxidation potential ले लो, बता उसका reduction potential दिये, तो oxidation potential कितना हुआ, plus में हो जाएगा न, that is, यहाँ पर, that is, 0.4410, यह तो हो गया, oxidation potential पहले वालेगा, यह देखो, क्योंकि इसका reduction potential माइनस में हो, तो आपको plus लेना पड़ेगा, oxidation potential के लिए, plus reduction potential दूसरे वालेगा, 0.7710, दोनों को जोड़ दो, और दोनों को जोड़ के आपका जो answer बनेगा, वो बनेगा A, दो अगर आपने यह किया है, तो बिल्कुल सही है, यहाँ पर कोई Gibbs energy का formula की जुर्थ नहीं है, माँ को दुबारा specify कर देता हूँ, Gibbs की formula की जुर्थ तभी पड़ती है, जो आपको तीसरा cell जो दिया है, उसके अंदर कुछ ना कुछ electron left हो जाएं, बच जाएं, हाफ cell के लिए ज calculation करने के बाद, जो अगला है, वो बहुत ही असान है, चाहे तो आप इसको ऐसे solve कर सकते हैं, हाफ cell के respect में, दोनों को तीन और दो से multiply किया, तो 6-6 electron थे वो cut गए, या आप इसको यह कर सकते हैं, किसका full cell का यह बनेगा, और full cell के लिए हमार पास formula होता है, दोनों बे से कर सक यह ऐसा question है, जो कि Gibbs free energy वाले formula से ही निकलेगा, अब ऐसा क्यूं है, तो जड़ा check कर लो, फड़ा फड़ से last में, जो half cell के लिए EMF पूछा है, और यहाँ पर electron बच जाएंगे, इसलिए ऐसा है, तो question को check करो, क्या कहता है, कि Cu plus 2 से 1 electron लिया, Cu plus में जाते हैं, और उसके Cu plus 2 से Cu की तरफ जाएंगे, तो कितना होगा, तो इन question को करना बड़ा ही असान है, तो चलो, इन questions का answer मैं आपको बताता हूं, फड़ा फड़ से, पीछे कहर मैंने इसको solve कर रखा है, तो देखो, मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है, बहुत ही असान है, और Gibbs से होगा यह, क्यों है, जरा check करो, एक एक चीज को ध्यान से देखो, सबसे पहला cell आपको जो EMF दे रखा था, 0.15 बुक किसका उसको लिखो, जब आप Cu plus 2 से कहां जाते हो, Cu की तरफ, कैसे जाओगे, जरा सोचो, एक electron लेके ही तो जाओगे, तो यहाँ पर उसका EMF दे रखा है, तो उसक की value को as it is रख दिया, दूसरा cell पकड़ो, जब आप Cu plus से कहां जाते हो, Cu की तरफ ही आपका दूसरा cell है, चेक कर लो question के अंदर, और उसमें भी एक electron लेकर आप जाओगे, उसके लिए आपको E note का value दे रखा, 0.5, तो आप देखो, Gibbs energy change, delta G2, G not 2, किसके एको लोगा, minus of N, F, E note 2, N की value कितनी है, वो तो 1E अभी भी, तो 1, यानि कि 0.5 यहां से उठाके रख दिया, और यह हुआ F, अब आपको जो तीसरा cell है, ज़रा उसको देखो, जिसके लिए आपको पूछा है, यह आप से पूछ रहा है, थर्ड cell है, आप जब Cu plus से कहां जाते हो, Cu की तरफ, यह उसके लिए जो EMF पूछा, उसको आपको निकालना है, तो E note 3 माल लो, अब देखो, इसके लिए G note 3 का value क्या होगा, that is minus of NF E note 3, तो यहां पर N की value 2 है, तो यह पूछे, देखो, half cell होगा न, तो electron आ रहे है, तो इसके लिए Gibbs energy को use करना पड़ेगा, तो यहां पर 2 लगा दिय है, क्योंकि यहां पर electron 2 आ रहे थे, तो यह 2 put कर दिया, ठीक है, यह value आपको निकाल ली है, F तो आपका farad है, तो आपको पता है कि यह जो, आपका जो तीसरा cell है, वो दोनों cell के addition से आएगा, जरा check कर लो, तो आपको दोनों cell के addition से आएगा, तो उनकी Gibbs energy में भी relation होगा, that is G naught 3 is equals to G naught 1 plus G naught 2, तो सबकी values उठा के रख दो, डब रख दी, तो E naught 3 का value आ जाएगा, that is 0.325, तो एक्चल वे इस का answer बनेगा, 0.325 D answer है, अगर आपने D निकाल है, तो आप बिल्कुल सही हो, last question ले लेते हैं, standard electrode potential of these XYZR, आपको इनके standard electrode potentials दे रखते हैं, standard electrode potentials of these metals, ठीक है तो आप से क्या पूछता है, देखो standard reduction potentials ही होते हैं, तो आपको यहाँ पर headache नहीं लेना है, जो series दी होती है, reduction potential की form में दे रखी, अब आपको पूछता क्या है, कहता है, इनकी reduction power का, आप order बताओ, reduction power का मतलब है, सामने वाले को reduce करे, यानि खुद oxirize हो जाए, अब आप यह चेक करो कि इन में से सबसे असानी से oxidize कोन होगा, जो सबसे मुश्किल से reduce होगा, मेरी भाषा को सुनो क्या पूछा है, यहाँ पर आपके से reducing power पूछिए, x, y और z की, reducing power का मतलब क्या है, जो सामने वाले को reduce करे, यानि कि यह खुद क्या हो जाने चाहिए, oxidize, तभी त आसानी से easily कौन होगा, oxidize easily कौन होगा, जिसका reduction potential minimum है, minimum है, तो यहाँ पर जड़ा चेको, reduction potential minimum किसका है, यह रहा, z का minimum है, उसके बाद किसका है, x का, तो z सबसे आसानी से, सबसे अच्छा हो, reducing agent है, फिर x है, फिर y है, इसका answer बन गया, a, तो यहाँ पर मेरी तरफ से 10 ultimate questions हो इनके solution में आपको दिखाई दिये थे, so, first जो question है, वो CBSE PMT 2002 का question है, देखिए, काफे interesting के कहता है, which reaction is not feasible या possible नहीं है, ऐसी कौन सी reaction है, तो आप पहले वीडियो को post कर लो, अपना answer log कर लो, उसके बाद आपको answer बताता हूँ, so, आपने log कर लिया, तो चलो मैं आपको answer बता यह सब को पता है, कि जो iodine है, वो bromine से less reactive होती है, तो यह possibility नहीं बनती है, ठीक है, so, second question की तरव चलते है, फड़ा फट से, second question भी काफी अच्छा है, जो कि यह पिप्री 2003 का question है, कहता है, the EMF of a Daniel cell at 298 Kelvin is even, आपको दे रखा है कि 298 Kelvin पर Daniel cell का EMF दे रखा है, ठीक है, that is even, तो को आपको Daniel cell का पता है कि ये, देखो, ये बैनिल cell का आपको दे दिया गया है, यहाँ पर equation भी, यहाँ पर जोęण प्लस टु का, यहाँ पर ZN प्लस टु का concentration आपको दे रखा है, 0.04 का मतलब यही निकलता है, कि वो ZN प्लस टु का concentration है, 0.01, ठीक है, and cu divergent का concentration दे रखा है, when when the concentration of ZNSO4 आपने ZNSO4 का concentration कितना कर दिया 0.01 से कर दिया 1 ठीक है M and of COSO4 आप 1 से इसको कहां लेकर चले गए 0.01 तो आपसे पूछता है EMF changed to E2 So E1 और E2 में क्या relation है अगर आपने concentration change कर दी तो आपसे पूछ रहे E1 और E2 में क्या relation है बहुत ही अच्छा सवाल है अगर आप इसका answer कर सकोते हैं तो आपको answer आ गया क्या तो चलो हम आपको बताता हूँ Actually में इसका answer बनेगा B अगर आपने B लगाया तो इमान दरी से अपने आपको किते माग देदेने आपको प्लस 4 अब जरा ध्यान से देखो यह कैसे आया तो आपको मैं clear कर देता हूँ जरा ध्यान से इसको देखो सबसे पहले यहाँ पर equation क्या बनेगा जरा चेक करो ZN किस में convert होगा ZN oxidize होगा किस में जाएगा ZN plus 2 में 2 electron चोड़ देगा finally copper देखो copper copper जो है वही 2 copper plus 2 वही 2 electron लेकर किस में convert हो जाएगा Cu में reduction हो जाएगा तो actual में जो equation बनेगा वो कुछ ऐसा होगा that is जरा ध्यान से देखो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इस तरफ तो यहाँ पर होगा zinc और plus Cu plus 2 इसने इट और वो आपको क्या देने वाला है यहाँ पर Zn plus 2 देने वाला यह तो सबको पता है और सबने देखी भी हुई है और यहाँ पर copper तो आप देखो सारा खेल जो actually Q का है देखे है reaction coefficient क्या बनेगा यहाँ पर reaction coefficient देखो यह तो solid होता है यह भी solid होता है तो इनका जो activity होता है वो 1 होता है तो reaction coefficient बन रहा है आपका उपर आ रहा है zinc का concentration और नीचे आपका किसका concentration denominator में आएगा copper cu plus 2 का concentration सारा खेल Q का Q है क्योंकि आप nurse equation जब लगाते हो तो nurse equation क्या लगाते हो e cell is equals to e naught cell minus 0.059 upon capital N, N का value यहाँ पर कितना है 2 तो मैं clear कर देता हूँ क्यों क्यों क्योंकि दो electron लिये जा रहे है दो ही दिये जा रहे है ठीक है और साथ में क्या लगाते हो आप लोग और साथ में यहाँ पर Q तो यहाँ पर देखो यहाँ पर आप Q लगाते हो ठीक है तो आप ज़राद धहां से देखो यह minus का sign है अब Q का मतलब तो यह हो गया कि Q की value अगर मैं रख दू तो वो बनती है ZN plus 2 का concentration and Cu plus 2 का concentration, आप खुदी सोचो कि अगर मैंने ZN plus 2 का concentration बढ़ाया, तो E का value घटेगा न, यही आप कर रहे हो, आप ZN plus 2 का concentration कित्ता कर रहे हो, 0.01 से E की तरफ, तो अगर आपने इसको बढ़ा दि इमने 1996 में repeat हुआ हुआ question है, कहता है, an electrolytic cell contains a solution of AG2SO4 and have a platinum electrode, a current is passed until 1.6 grams of, now look at it, grams of oxygen has been liberated at anode, the amount of silver deposited, यह बहुत ही असान सावाल है, यहाँ पर Faraday का second low सीधे लगा सकते हो, कैसे, that the W1 upon W2, किसी भी दो electrode जिसमें current सेब हो, उनके mass का ratio, उनके equivalent mass के ratio कि क्या होता है, equal होता है, इतना आसान सावाल था, यहाँ पर सीधे सीधे आप इसको करते, आप देखो W1 आप मानलो, किसके लिए मानोगे, आप oxygen के लिए मानलो चलो, और W2 यहाँ पर silver के लिए मानलो, तो यहाँ पर equivalent mass भी आपको oxygen का रखना है, और यहाँ पर किसका रखना है, silver का, तो च is equal to, equivalent mass of oxygen, 8, जरा गोर से चेक करो, equivalent mass of oxygen, देखो oxygen का n filter कितना होता है, 4, अब equivalent mass कैसे निकालते है, molar mass divided by n factor, so molar mass oxygen का कितना होता है, 32, 32 पर से 4 भाग दो, तो कितना होता है, 8, oxygen का equivalent mass आपको याद रखना है, 8 होता है, silver का जो equivalent mass होता है, वो 108 होता है, अब आप निकाल लो, यहा 8, ठीक है, divide किस से करना है, 8 से, तो यह सीधे-सीधे short answer आजएगा, चलो मैं इसके answer का आपको दर्शन भी करा देता हूँ, फटा फट से, क्या आपने लोग कर लिया, तो चलो इसके answer का दर्शन कर लो, फटा फट से, यही मैंने आपको कहा था, यही मैंने तरीका लगाया है देखो, W1 upon W2 is equals to E1 upon E2, बस इधर-उधर हो गया और कुछ ने, तो फटा-फट से, यही फोमला है, second लोग इसी को बोलते है, और यही मैंने अप्लाई किया, और यहां से answer कितना आ गया है, जड़ा चेक करो, 21.6 gram, तो यह इसका answer हुआ, 21.6 gram, ठीक है, उसका answer मैंने आपको बता दिया, next question देखिए, कहता है, 2.5 farads of electricity is passed through, CPMT 1996 का question है, वीडियो पोस कर अपना पांसर, तो बहुत यह असान सवाल है, ठीक है, solution of COSO4, the number of gram equivalent पूछ रहा आप से, अगर आपने इतनी, इतनी electricity produce कर रही है, पास कर रही है, तो gram equivalent पूछा आप से, तो of copper deposited on the cathode, बहुत यह असान है, जितना आप ferret flow कराते हो, उतने ही gram equivalent ही कठे होते हैं, simple सा तरीका है, इसका answer बनेगा C, तो दोनों answer की दर्शन आपको फटा-फट से करालते हो, उपर गाले की तो मैंने करवाई दिये थे, तो आप pose करके इसके solution को चेक कर सकते हो, बहुत ही असान है, नीचे वाले चाहिए, बहुत ही असान है, that is, आपको cap EQ का unit पूछा है, और वो क्या होगा, फटा-फट से बताओ, ohm centimeter square mole inverse, वो तो होता है, किसका, cap M का, तो equivalent की जगह क्या लग जाएगा, equivalent inverse, तो ये इसका B answer है, और ये काफी ज़ादा बार पूछे के सवाल है, ऐसा क्यों क्योंकि कपा into thousand divided by, यहाँ पर आप normality लेते हो, तो आप कपा की unit रख दो, फटा-फट से, और normality की unit आपको पताइए, दोनों रखोगे तो आपके पास ये answer आजाएगा, तो simple सा question था, अगला सवाल है लेता है, फटा-फट से, ये भी बहुत ही असान सवाल है, CPMT 1999 का question है, फटा-फट स सामने वाले को reduce कर, यानि खुद oxidize हो जाए, यानि कि जिसकी reduction potential minimum है, तो check करो, सबसे minimum reduction potential तो first की नजर आ रही है, मुझे, कि minus 3.104, तो first की नजर आ रही है, तो actual मैं answer इसका क्या हो गया, A, so guys, इस दोनों question का answer मैं आपको बता दी, इसका answer B होगा, और इसका answer A होगा, अगले सवाल पर चलता है, फटा फट से, देखिए next question, जो कि ये PIMT 2011 का question और काफी अच्छा सवाल है, कहता है, अब buffer solution is prepared in which, in which the concentration of, देखिए, ammonia, weak acid कलाता है, concentration of ammonia is 0.3m and the concentration of NH4 plus is 0.2m, अब ये जो सवाल है, एक्चली एक्रोक्रिमिस्टरी का तो नहीं है, ये equilibrium से question आ गया, लेकिन question तो हमरे लिए question ही है, क्योंकि ये PIMT 2011 का question है, तो देख लेते हैं, इसको भी फटा फट से, now, if the equilibrium constant, Kb for ammonia is equals to this, what is the pH, आप से पूछ रहा, pH क्या होगा, of the solution, ये बहुत अच्छा सवाल, और आपको log की value भी दे रखिए, जो शायद बीच में इस्तमाल होगी, तो देखो, आपको याद होना चाहिए, buffer solution, जो की weak base, weak base का buffer solution का pH का formula, weak base के लिए buffer solution का pH का formula, आपको याद होना चाहिए, that is POH, आपको देखो, pH और pH में सो relation बता होगा न, मैं यहाँ साइड में लेख देता हूँ, देखो, pH प्लस POH, प्लस POH, वो किसके एक बल होता है, 14 के, ठीक है, 25 Celsius पे 14 के बल होता है, तो अब अगर आपको pH पता लग जाए, यहाँ पर POH पता लग जाए, तो pH निकालना तो आसान है, तो POH is equals to 4 weak base के लिए, ठीक है, तो POH is equals to PKB, प्लस log of salt का concentration upon weak base का concentration, यह simple सा formula होता है, यह salt का concentration upon weak base का concentration, यह simple सा formula लगाना था आपको, आपको KB का value दे इससे PKB निकाल लो, PKB क्या होता है, minus of log of KB, तो यहाँ से PKB निकालोगे, और साथ में salt, यानि की salt देखो, NH4 प्लस का जो concentration, actually वो salt का concentration है, और weak base खुद ammonia उसका concentration है, गिवन है, तो इस तरह से आप इनकी value रग दो कि आपके पास answer आजाएगा, चलो मैं आपको answer के दर्शन कर आपको reason बता दिया, तो फटा पर से देखो, ammonia का concentration, जो कि खुद weak base है, 0.3, और उसके salt का concentration, 0.2, तो KB का value आपको दे रखा है, आप इस तरह से भी कर सकते हो, या formula लगा के भी कर सकते हैं, तो साइट में मैंने formula लिख दिया है, इससे करोगे, अगर आपको यह याद है, तो KB, ठीक है, तो KB लिख लो, फटा फट से, यहाँ से OH- की value निकल लो, अगर आपने यहाँ पर OH-, आप चाहो तो यह भी कर सकते हो, बात एक ही है, यह जो formula निकल क्या है, वो यहीं से ही निकल क्या है, आप देख लो, दोनों में similarity है, तो यहाँ से OH- की value आपको निकाल ली तो KB की value, first of all, आपने रग दी, उसके बाद आपने क्या रखा, ammonia का concentration रख दिया, नीचे क्या रखा, NH4+, का concentration रख दिया, यहाँ से OH- आपको pH निकालना था, that is minus of log of OH-, तो यहाँ से value रख दी, और इसका answer आगया, तो इस तरह से आपको answer निकालना था, चलो फड़ा-फड स इसका answer तो हमने कर लिया, यहाँ आपने देखी लिया, चुम इसका answer कितना होगा, 9.43, ठीक है, तो इसका answer बनेगा 9.43, एंटी लोग लेके answer निकालना था, तो फड़ा-फड से आपके चलते हैं, next है, आपके पास standard electrode potential for SN plus 4 से SN plus 2 couple, is this 0.15, बहुत ही असान सावाल है, and for CR plus 3 स CR couple, ठीक है, इसके लिए जो बना है, वो है, यह minus का value है, इसको आपना देना, यह minus है, क्योंकि इसके बिना, यह value जो है, minus होती है, ठीक है, इसका reduction possible नहीं होता, 0.74 volt, तो यह minus है, और यह plus है, ठीक है, यह values, मुझे question याद है, क्योंकि मैंने यह question बहुत सारे करवाए हुए ह these two couples in their standard state are connected to make a cell, ठीक है, the cell potential will be, यह data आप check भी कर सकते हो, don't worry about that, इसका data को book में भी मिल जाएगा, तो यह minus में होता है, ठीक है, अब आप से कूछता अगर इन दोनों combine करके आपने cell बनाया, तो इसका final EMF, enote cell क्या होगा, तो बहुत यह असान है, यह तो निकालना, enote cell क्य potential, तो आप देखो, oxidation किसका होगा, जिसका reduction potential कम है, यानि कि इसका oxidation होगा, तो इसका reduction potential, इसका reduction potential कम है, इसलिए, तो इसका oxidation potential कितना होगया, plus 0.74, ठीक है, क्योंकि यह तो reduction potential है, जो कि minus में है, तो उसको plus में convert करा हो, उसको मैंने use कर लिया है, यहाँ पे, और plus 7 में क्या करना है reduction potential जिसका reduction होगा तो वो कितना हुआ 0.15 दोनों को जोड़ दो तो answer क्या आएगा D so इसके answer के भी मैं आपको धर्शन करा देता हूँ फड़ा फड़ से देखो SN plus 4 से SN plus 2 ये value आपको दे रखिए ये देखो correction आपको कर रहा है ठीक है question में आपको correction कर लेना था और साथ में इनोट cell कैसे निकालते हैं यह आपको formula दे रखा यह reduction के point of view से दे रखा reduction of cathode minus reduction of anode तो आप कैसे भी कर सकते हो एक ही बात है उसको आप minus यहाँ पर reduction की जगा oxidation लेगो तो यहाँ प्लस आ जाएगा तो मैंने जो यूज किया वो भी सही है और यह भी सही है आप दोनों तरह से यूज कर सकते हो अगला सवाल next question है वो की aims 2003 का question है देखी का कहता है time required to deposit one million mole ammonium metal by passing 9.65 ampere through molten electrolytic containing aluminium देखो बहुत आसान है यहाँ पर time निकालना तो देखो आपको number of मोल्स electrochemistry में कैसे निकालते हैं बहुत आसान होता है यहाँ से आपको time निकालना था तो time t is equals to क्या होगा that is moles into n factor into 965 00 divide क्या करना था current यह simple सा तरीका है अब बताव मोल कितने मिली मोल है यानिकी 10 देखो पार minus 3 यह तो मोल हो गए aluminum का n factor कितना होता है तीन और यहाँ पर 965 00 तो यह फेरेड का factor divided by current कितनी है that is 9.65 ठीक है तो बहुत simple है यह कट गया आपस में 10 देश्टो पार 4 से यहाँ पर कितना आया 30 30 आंसर बनेगा इसका इसका है a answer कितना असान सवाल था अगला जो सवाल यह 50 2004 का question है फड़ा फड़ से देखो दिस standard EMF of a galvanic cell involving cell cell involving cell reaction with anis was to 2 यहाँ पर number of electron participating दे दिया आपको सीधे ही ठीक है और आपको उसका reduction potential भी दे दिया है जो EMF 5 का standard वाला वो भी दे दिया है 0.295 वोल्ट at 25 degrees Celsius पूछ रहा है equilibrium constant बता हो हां यह अच्छा सवाल है ऐसे सवाल पूछते हैं तो चलो इसके solution का धर्शन करा देता हूं दोनों के in fact तो यह तो रहा आपका उस question का that is mole is equal to current into time divided by n factor into 965 00 सीधे formula निकालके moles निकाल सकते हैं यहां से time निकाल लिया हमने और 30 seconds आ गया अगला सवाल है क्योंकि equilibrium आ चुका है तो e-cell का value equilibrium पर कितना हो जाता है 0 तो अगर e-cell का value 0 हो जाता है तो बचा क्या nurse equation के हिसाब से e-node cell बचा that is 0.0591 upon n साथ क्या बचा log of kc यही बचा अब आपको देखो जरा ध्यान से e-node cell की value दे रखे जिसको आपको यहां पर रख देना था n की value 2 है वो पहले सी कह रहा है kc क value आपको निकाल ली है तो यहां से लोग कैसी लिया उसके बाद कैसी लिया एंटी लोग लेके इसका answer आगया 10 तो पार 10 तो यह इसका answer बना तो एक्चुल में 10 तो पार 10 आपके पास a answer आजाएगा इसका ठीक अगर आपने निकाला है तो प्लस 4 तो लो फड़ा फड़ा देखो पड़ा-पड़क से पढ़ो क्या क्या से लेक्ट्रौंड फ्लो हॉता है क्योंकि क्योंकि लेक्ट्रों जो है जिंक का फ्लो हो रहे हैं तो प्लस्दी yn की तरफ लो होगा यह बीруट तो गॉ जो है वो दो electron cathode में लेकर किस में convert हो जाते हैं Cu plus में तो यह आपका सही answer है फड़ा फट से answer आपको मिल गया अगर आपने C लगा है तो आपका सही है next question ले लेते है question number 12 कहता है 4.5 grams है ठीक है grams of aluminium उसका mass भी दे दिया आपको 27A वरी deposited on cathode from AL plus 3 solution by certain quantity of electric charge the volume of hydrogen produced at STP from H plus sign in the solution by same quantity देखो यह वही फेराडे का second low लगा दो that is W1 upon W2 इसका जो ratio होता है उनके equivalent mass के ratio के E1 upon E2 के equal होगा अब यहां से आपको क्या करना सिर्फ volume निकालना था तो पहले आप mass निकाल लो क्या फरक पड़ता है mass को volume में convert कर लेंगे तो देखो सबसे पहले तो यहां पर aluminium का mass कितना है 4.5 ठीक है aluminium का mass है आपको hydrogen का mass निकालना है इसको W2 माल लेते हैं aluminium का जो N factor होता है वो 3 होता है क्योंकि aluminium पे charge कितना होता है plus 3 तो aluminium का equivalent mass देखो molar mass 27 divided by N factor 3 तो यहां पर 9 लिखेंगे aluminium का equivalent mass 9 होता है hydrogen का equivalent mass होता है कितना 1 देखो बहुत simple hydrogen hydrogen होता है S2 molar mass कितना होगा 2 और यहां पर N factor भी इसका कितना होगा 2 क्योंकि 1 hydrogen पर 1 plus होता है तो 2 पे कितना होगा 2 तो 2 divided by 2 1 तब इससे कितना असा निकला आप W का value निकाल लो वो कितना होगा that is 4.5 divided by 9 simple सा है that is 0.5 अब जब आपके पास mass आगया तो आप बचाई क्या आप सीधे क्या करो mass से mole निकाल लो mole क्या होगा given mass by molar mass mass given कितना है 0.5 molar mass कितना है 2 तो यह moles कितने आगया 1 by 4 अब यहां 1 by 4 अगर आई गये तो आपको volume निकालना STP पर आना चाहिए volume क्या होता है moles into 22.4 यानि की 22.4 को आपको chart से divide कर देना था तो answer बनेगा 5.6 D तो यह देखो इसके answer के दर्शन भी करा देता हूँ यहां पर देखो आप और में जो मैंने करवाया आप इसको भी कर सकते हो चाहो तो यह standard formula है लेकिन आप short में भी कर सकते हो यह रहा W1 upon W2 is close to E1 upon E2 इस तरह से आप answer निकालते वही आपके पास answer आजाता वापस तो यह मैंने आपको answer के दर्शन करा दी तो 11 के answer के भी दर्शन करा दी Now this is your first question जो कि CBSE PMT 2002 का question है बहुत अच्छा सवाल है simple question है देखे क्या कहता है that कहता है thrice of A will give you twice of B the rate of fraction DB by DT is equals 2 तो यहाप पर differential rate low लगाना था आपको बहुत आसान है अगर यहाँ पर आपने अपना answer log कर लिया तो मैं आपको बताओ तो चलो मैं आपको बताता हूँ यहाँ अगर आपको differential rate low लगाँ तो क्या लिखूँगा reactant के case में आपको minus का sign लगाना होता है stoichiometric coefficient नीचे जाता है और साथ में DA by DT ठीक है यह किसके एकबल होगा product के case में आप plus का sign लगाते हो stoichiometric coefficient नीचे आता है तो आपको पूछा क्या है आपको पूछा है DB by DT तो यह 2 कहां जाएगा उस सरफ चला जाएगा तो answer क्या होगा 2 by 3 minus वाला 2 by 3 minus का DA by DT तो B answer होगा इसका बहुत यह असान सवाल था आपने I hope आपने कर लिया होगा और अगर सही किया है तो plus 4 इमानदारी से plus 4 mark आपको देने है ठीक है evaluation अच्छे से करोगे तब ही होगा second question की तरफ चलता है फड़ा फट से second question aims 2002 का question knowledgeable question है कहता है आपसे the reaction hydrogen or chlorine with sunlight HCL बनाते है taking place on water the order of reaction देखो आप जब भी sunlight में कोई reaction कराते है तो वो reactant की concentration पे बिल्कुल depend नी करती है इसका answer आएगा zero और अगर आपने zero लगाया तो आपके plus 4 mark फिर से होगे तो totally slide से आपके plus 8 mark होगे अगर आपने दोनों question सही किये है तो अगला सवाल ले तरह फड़ाफट से देखिए फड़ाफट से next question NCRT 1979 का question और aims देखिए आप ये repeat हो चुका है बहुत important repeat हो चुका है बहुत सारे बच्चे ऐसा बोलते है sir कि ये तो बहुत पुराने question है अरे chemistry थोड़ी पुरानी हो जाएगी और आप पिछले 5-6 साल के question उठा के देखो आपको लगता है examiner और पिछले 5 साल के question देखा जो easily available है और ये ऐसे ही question आपको 5 साल के paper में भी मिलेंगे सिर्फ data change होता है तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाया करो मुझे comment में बहुत सारे बचे ऐसे लिख देते हैं सर बहुत पुराने सवाल है chemistry भी तो बहुत 200 साल पुरानी है ये भी तो सोचो ये question ही तो repeat होते हैं आप देखो जाके आपको मालूम पड़ेगा so आप believe करो we are teachers हमें 6-7 साल का experience हो में पता है वहां से क्या लेना है तो आप बड़े ध्यान से practice करते जाओ next question देखो और ऐसे same question आपको latest भी मिल जाएंगे जाके जाके check करो बहुत rare case में ऐसा होता है कि नए question बनाया जाते है बाकी repeat होता है data change करके so don't worry about that question पड़ो कहता है आप से for a chemical reaction A to B it is found that the rate of reaction doubles now look at it rate of reaction आपकी double हो जाती है when the concentration of A increases four times तो आप से पूछता है कि A के respect में order क्या होगा तो आप बताओ इसका answer क्या होगा तो चलो मैं आपको इसका answer बता देता हूँ इसका answer बनेगा आपको बताओ अगर आपने निकाल लिया हो तो इसका बनेगा C half तो देखो सबसे पहले तो rate of reaction जो है आप A से B बना रहे हो तो यहाँ पर rate of reaction कैसे लिखोगे ज़रा सोचो rate of reaction R is equals to K A to the power हमें order तो पता नहीं तो N लगाओगे आपकी first reaction हो गई ठीक है अब वो क्या कहता हो वैसा वैसा करते जाओ तो rate of reaction आपकी double हो जाती है यहाँ कि twice of A ठीक है which is equals to K A की concentration अब आप यह कितनी कर दिये concentration of A increase of 4 times तो 4 of A कर दिया ठीक है तो यह आपके पाद 2 reaction बन गई और यहाँ से आपको N की value निकालनी है दोनों reaction को क्या करो देखो ज़रा ध्यान से double हो जाती है मतलब यह पहले R थी आप कितनी होगे twice of R पहली reaction से पहले से double हो जाती है यह आपकी बन गई equation number 2 तो first to second को divide कर लो और order निकल लो तो first to second को divide करके order निकल लो अब कितना आएगा C, half आएगा ठीक है बहुत असान सा वालता इसके इन दोनों question के answer के दर्शन में आपको थोड़ी देर में करवा देता हूँ कि कैसे करना है लेकिन मैं आपको idea तो दे ही दिया यहाँ पर निकालना बहुत असान है दो equation है दोनों को divide कर लो R से R cancel K के के से K cancel यहां से N का value आजाएगा ठीक है बहुत असान है A rest to power N से A rest to power N के answer तो क्या बचा जरा खुदी सोचो So finally answer आजाएगा बहुत simple है Next question देखो Question number 4 क्या कहता है 4R reaction A plus B Reversibly giving you C plus D आप कहता है doubling the concentration of both the reactants ठीक है Again ऐसी equation बनेगी Increase the rate of reaction 8 times बहुत बढ़िया तो जरा धान से देखो सबसे पहले आपके पास R कैसे लिखोगे rate लो लगाओ K A to the power अपने को पता नहीं है वो कितनी है X माल लो और B to the power वो भी पता नहीं है कितनी है तो Y माल लो या आपके पास first equation होगए या आपको बस equation बनानी होती है to the power X and twice of B to the power Y तो या आपके पास second equation बन गया ठीक है तो देखो जरा ध्यान से अब आपको तीसरा line और देता है कहता है and doubling initial concentration of only B simply double the reaction ये तो बहुत असान है अगर आप सिर्फ B को बदलते हो तो आपका जो reaction है double हो जाता है तीनों से divide करके आप answer निकाल सकते हो इस तरह से इनको solve करना होता और actual में देखो क्योंकि rate of reaction जो है B के respect में अगर आप इसको double कर रहे हो तो ये भी double हो रही है तो मतलब क्या निकला rate of reaction is directly proportional to B तो ये तो answer नहीं हो सकता ये भी answer नहीं हो सकता तो answer बनेगा या A या B ठीक है तो इसका answer बनेगा B आप तीनों equation को जब solve कर लोगे तब तो चलो दुनों answer के दर्शन करा देता हो यहीं यहाँ पर भी किया हुआ है जरा देखो आपने सबसे पहले first third question को check कर लो ठीक है आपने सबसे पहले rate को लिख लिए K A to the power N अब आपको क्या कहता है जरा धान से देखो यानि की rate R1 माल ली K A की concentration को कितना माल ली है माल लो alpha so this is alpha alpha to the power N अब आपने जरा धान से देखो जैसे ही आपने आपने जो concentration है वो four time करी तो जो आपका rate of reaction है वो double हो गया मतलब पहले से double हो गया so R2 कितना है twice of R1 है so यह देखिए R2 twice of R1 है उसको हमने यहां लिख दिया so N का value निकाल लिए वो कितना है half तो इस तरह से आप solve कर सकते हो यह भी तरीका है और आप किसी भी तरीके से solve करो देखो यहां से भी आपने rate लिख दिया और initial और इसका 8 times हो जाता है यह हमने equation बना ली जिससे हमारे पास यह आगया पहला equation इसी तरह से दूसरे को use किया यह इस तरह से solve कर सकते हो यह तीनों equation को solve कर सकते हो अगले सवाल ले लेता है फड़ा फड़ा next question देखो जो कि A है PMT 2005 का question है कहता है the rate of reaction between 2 reactant A and B decreases by a factor 4 rate of reaction जो है 4 से degrees हो जाती है if the concentration of the reactant B is doubled अब आप खुछ सोचो rate of reaction आपकी 4 से 4 times घड़ जाती है जब आप क्या कर रहे हो B की जो concentration है उसको double कर रहे हो मतलब क्या निकला जरा सोचो B की concentration को double करके rate घट रही है तो इसका मतलब जो power होगी वो obviously minus में something होगी तो ये तो answer नहीं हो सकता खुदी सोचो घटने का मतलब क्या हो गया power जो है वो minus में है अब सोचो कि आप जब आप यहां पर double करने पर ये four times घट रही है तो obviously minus में one तो नहीं हो सकती है minus का two e होगा इतनी आसानी से इनके guess कर सकते हो answers को आप खुदी ही सोचो अपने आप answer आ जाएगा आप रखके देख सकते हो तो आप यहां से क्या निकल के आता है that r is directly proportional to b raised to power minus 2 अब आप खुद रखके देख लो अगर आपने b का concentration यहां पर double कर दिया twice of b कर दिया ठीक है तो यह आपका पहला rate था r1 की value 1 है तो अब आपने अगर इसको double कर दिया तो यह r2 की value r1 से कितना हो जाएगी 2 to the power minus 2 that is 1 by 4 तो आप खुदी सोचो हो गए न 1 by 4 तो इसका answer क्या बना टी वैसा ही सवाल है जो पहले किये हैं हमने लेकिन थोड़ा सा minus answer आ रहा है इसलिए थोड़ा सा typical होग है और कुछ नहीं है आप 2 से 3 बार आ चुका है मैं आपको वो years भी बताऊंगा आप खुद सोचो कहीं लोग कहते हैं कि question repeat नहीं होते है तो question repeat भी होते हैं देखो कहता है for a first order reaction आपके पास एक first order reaction है first of all ठीक है the the reaction rate at at reactant concentration of 0.01 capital M ठीक है is found to be this आपको rate of reaction दे रखा है आप आपसे half life पुछिए तो सबसे पहले जरा धान से रेखो first आप first order reaction के लिए rate कैसे लिखते हो r is equals to k और a to the power कितनी लगाओगे 1 क्योंकि यह first order reaction है यह तो आपके पास equation हो गया यहां से आप क्या करो आपके पास rate given है concentration given है तो k का value निकाल लो तो k का value क्या बनेगा rate by concentration of a rate भी दे रखा है concentration भी दे रखा है यह रहा आपका rate रेट का है जरा चेक करो 2 into 10 is to power minus 5 और आपका concentration कितना है 0.01 तो यह कितना आगया जरा चेक करो यह point गया ओपर 100 हो गया तो यह कितना 2 into 10 is to power कितना बचा ठीक है आपके पास answer आजाएगा और एक्चल में इसका answer कितना बनेगा डी अगया दोनों answers के दर्शन करा देता हूं चलो first के लिए यह रहा आपका final solution ठीक है जैसे कि है सबसे पहले आपने A और B के respect में rate लिख लिया ठीक है वो rate होगा यह और उसके बाद जब आपने इभी का concentration को double कर दिया तो आपका जो rate है 1 by 4 हो जाएगा तो दोन equation को solve करने के बाद minus का 2 answer आया और यह आपका रहा next question और यह question में आपको दिखाऊंगा कि repeat भी हुआ कौन से साल में हो आप वो देख लो तो चलो फड़ा फट से question number 7 चेक कर लेते हैं कहता है for the reaction A of A will give you X of P when A 2.2 M यानि की millimolar the rate was found to be 2.4 again equations बना नहीं लेकिन data थोड़ा सा hard है on reducing concentration of A to half the rate changes 0.6 आपको दो आपको statement दे रखिये 0.6 mmol per second ठीक है the order of the reaction is और नीचे वाला question तो वो similar question है सिर्फ आपको यहाँ पर practice के लिए नीचे दिया गया जिसका answer 347 यह repeat हो गया है तो एक question आप check कर सकते हो चलो इस 7th question के answer को मैं यहाँ पर दिखा देता हूं कि कैसे उसको solve करना है फिर से आपके बाद 2 equation है जरा देखो आपके पास A का concentration जब 2.2 है तो आपकी rate of reaction है 2.4 तो इससे एक equation बनेगा तो जरा check करो सबसे पहले rate low कैसे लगाओगे that r is equals to k a to the power n आपकी rate हो जाती ही 2.4 जब आपकी A की concentration है 2.2 क्लीर होता है सबको अब second case वाला check करो second क्या कहता है आपसे देखो जब आप A की concentration को half कर देते हो तो आपके पास rate कितनी हो जाती है 0.6 तो देखो जब आपने A की concentration को half कर दी 2.2 का half कितना होता है 1.1 ये value उठाके रख दी तो आपके पास rate of reaction कितनी हो जाती है 0.6 तो आपके पास यह दो equation आगे दोनों को आप divide करो तो आपके पास answer आजाएगा 2, तो finally इस question का answer कितना बनेगा 2, भी answer हो गया, तीसरा question तो फोई similar question है, इसको solve किया हुआ है, पहले भी मैंने करवा दिया है, यह आपके practice के लिए आप देख लो, अलग-अलग years में होगा है, next question देखो, question number 9, question number 9, जो है, वो CPSC PMT 2003 का question है, कहता है, if the rate of the reaction is equals to rate constant, अगर आपकी rate of reaction rate constant के equal हो, तो बताओ कि उसका order क्या होगा, बहुत आसान है, इसका मतलब reactant की concentration to the power 0 पे depend कर रहे हैं, तो 0 order हो गया, क्योंकि rate constant के equal आगया, simple सा question be answered, next question check करो, question number 10, question, अब ये question number 10 भी similar question है, इसलिए मैं इसको करवा नहीं रहा हूँ, आप से फिर से half life पूछा है, आपको सबसे पहले के का value निकालना है, वो क्या होगा, rate divided by A, इससे करके निकालो, उसके बाद T half, पूछी है, आप सी same question आपकी practice के लिए लिखा है, देखो, CBS EPMD 2004 का question है, सिर्फ data change करके आपको question मिल गया, और ये वही सवाल है, 0.693 को आप क्या करोगे, के से divide कर दोगे, आपका answer भी आ जाएगा यहां से, ठीक है, तो ये question भी मैं करवा चुका हूँ, तो करवा नहीं रहूँ, आपकी practice के लिए आप करो, यानि question number 8, question number 10, आपकी practice के लिए है, same question है, जैसे कि मैंने पहले करवाया था, अगला सवाल देखते हैं अपड़ा पुट, question number 11 और 12 जो है, बहुत अच्छा सवाल है, इस वीडियो के, question number 11 देखो, MPPMD 2009 का question है, और question number 12, DPMD 2010 का question है, और दोनों activation energy पर हैं, तो जरा चेक करो, कहता है, the rate of, rate of gases reactant triple, when the temperature is increased by 10 degree, from 25 degree Celsius, the energy of activation of the reaction in kilojoule per mole will be, अच्छा सवाल है, पहले आप कर लो, उसके बाद मैं आपको solution बताता हूँ, तो आपने कर लिया, second question भी साथ ही attempt करो, दोनों question के answer मैं एक साथ बताऊंगा, तो फटा-फट देखो, so second question भी देख लो, यहाँ पर आपको देखो, क्या दिया हुआ, यह data आपको जड़ा चेक करो, आपके पास, जैसे आपने 10 degree Celsius से आपने temperature increase किया, तो आपका जो rate है, वो triple हो गया, तीन गुना हो गया, तो आप से push activation energy बताऊ, ठीक है, यह question है, दूसरा सवाल पढ़ो, कहता है for the first order reaction आपके पास दे रखी है rate constant, यह simple question है, उपर वाले से simple है, that the rate constant of 1.3 into 10 is to par minus 11 per second at 270 degree Celsius, and the rate constant is this at 350 degree Celsius, तो कहता है activation energy बताऊ, इसमें तो सीधा formula use होना है, दोनों question कर लो, उसके बाद मैं आपको दोनों के answer बताता हूँ, क्या आपने कर लिये, तो चलो इनके answers को check कर लेते हैं, कैसे solve होंगे, सबसे पहले 11th question, अब 11th question के लिए देखो, आप देखो, हम लोग पहले से जानते हैं कि activation energy उन में क्या relation होता है, लोग k1 upon k2 is equals to, यहाँ पर हम लोग क्या लिखते हैं, यह देखिए, फड़ा फड़ से आपको formula बतायता हूँ, नीचे लिखा हूँ, लोग k1 upon k2, ठीक है, तो यहाँ पर k2 by k1, आप इसको k2 by k1, अगर यहाँ पर t1 minus t2 लिखते हो, यहाँ पर क्या होगा, k2 by k1, यह वाला formula same ही है, जो यहाँ पर इस्तमाल कर लिया गया है, ठीक है, लोग k2 by k1 is equals to activation energy divided by 2.303, r1 by t1 minus 1 by t2, यह simple formula आपको देखने को मिलेगा, कहाँ पर chemical kinetics में, activation energy वालिव के अंदर, बहुत simple सा formula जिसको drive भी किया हूँ, आप चाहे तो previous वीडियो मेरे देख सकते हैं, rate of reaction थी k, और वापस वो कितनी होगी, thrice time, 3 गुना हो गई, तो आप तो activation energy निकालनी है, same formula 2.303, r का value change होगा नहीं, तो यहाँ पर क्या दे रखा, जरा चेक करो, आपने 10 degree Celsius से change किया है, तो पहला temperature कितना था, जरा चेक करो फड़ा फट से, बस वही T1 और T2 की value आ गई, यह पर T1 और T2 की value उठा के रखे, 10 degree Celsius से change करा, तो आपके पास अंसर आ जाएगा, जरा चेक करो, तो फड़ा फट से यह answers होए आपके, और यहां से answer निकल के आएगा, 5, 1, 3, ठीक है, so next question भी similar है, आपके पास different temperatures given है, और उसके rate constants given है, आपको से रफेक्टिबेशन energy की calculate करनी थ इसके solutions मैंने यहां पर आपको करवा दिये, first question is, पहले आपको पढ़ना है, सवाल पढ़ लीजे अराम से, और फिसके उसके बाद आपको answer अपना लोग करना, फिर मेरा answer चेक कर लेना है, तो whatever से बताइए, आपका first question का answer क्या है, इतने मैं change कर लेता हूँ, now the first question is, कहता है, which one of the following characteristics is not correct for the physical adsorption, physical adsorption के लिए पूछा आप से कि कौन सा यहां पर characteristics सही नहीं है, not correct पूछा है, तो बदाए आपका answer क्या है, चलिए तो मैं आपको answer बदाता हूँ, इसका answer बनेगा B, अगर आपने B लगाया तो आप बिल्कुल सही आपके plus 4 mark हो गए, अब यह कैसे, the adsorption increase increase in temperature, नहीं, it may decrease, तीकि temperature बहाने से adsorption बढ़ता नहीं है, कई situations में घटा भी है, इवन जाता situation में घटा है, तो यहां आप लोगों को ध्यान रखना है, second question चेक करता है, first question का answer बन गया भी, अगर आप भी लगाया तो बिल्कुल सही हो, second question चेक करो, which of the following statement is false, जातर ऐसे ही question प अगर मेरे से match कर रहा है, तो बिल्कुल सही हो, तो plus 4 mark हो गए, ठीक है, so इसका answer बनेगा D, यहां पर the particle size of adsorption, adsorbent does not affect the amount of adsorption, यह गलत है, size पर depend करता है, ऐसा possible नहीं है, otherwise solution इसमें फिर फरक ही जा रहा, ठीक है, so यह आपका second question का answer हो गया, D answer बनेगा, otherwise बाके सब सही है, ठ बहुत अच्छा सवाल है, कहता है, the gold number protective colloids A, B, C, D, आपको gold number दे रखे है, A का gold number है, यह वाला, B का gold number आपको दे रखा, यह, C का gold number है, यह, D का gold number है, यह, और D का gold number है, यह, आपको क्या बताना है, the correct order of their protective powers, तो फड़ा फट से अपना answer लोग कीजिए, फिर मैं आपको ब बनेगा, देखे, जो आपके पास gold numbers होते है, basically, वो protective power के anti-proportional होते है, इसका मतलब क्या हुआ, बहुत सिंपल, जिसका gold number सबसे कम है, उसके protective power सबसे जादा है, सबसे कम किसका है, D का, और उसके बाद किसका है, देखे, उसके बाद जादा किसका है, B का, तो D, B, और उसके statement is correct, यह भी बहुत बार पूछा गया है, adoption से most common question में count होता है, x by m to the directly proportional to p raise to power 0, p raise to power 1, p raise to power 1 by n, और all of the above, तो इसका answer क्या बनेगा, फटापर से आप बताईए, तो चली हम आपको बताता हूँ, इसका answer बनेगा, D, all of the above, अगर आपने यह लगा तो बिलकुल सही हो, क्योंक next question is, कहता है थी, coagulating power of electrolytes having na plus al plus 3 ba plus 2 for the arsenic for the arsenic sulfide soul increase in the order of, यह बहुत अच्छा सवाल है, फड़ा फट से आप बताईए, पहली बात तो arsenic sulfide soul होता है, basically वो कैसा होता है, negatively charged, तो यहाँ पर आपको यह बताना है कि coagulating power जो है electrolyte की, इन में क्या होगी, order बताना है आपको, तो आप बताईए, फिर में आपको बताता हूँ, so actual में इसका answer क्या बनेगा, इसका answer बनेगा B, अगर आपने फी लगा है तो बिल्कुल सही हो, coagulating power जो होती है, basically positive charge के directly proportional होती है, इसका मतलब जितना positive charge उतनी coagulating power जादा, और actually coagulating power क्या होती है, basically liquid का semi solid या फिर solid में convert होना, ठ क्याता है, the catalyst increase the rate of reaction by, अब इसका answer दीजियो, फिर में आपको बताता हूँ, so चलो इसका answer बनेगा C, decreasing activation energy, again बहुत अच्छा सवाल था, क्या करता है catalyst, activation energy को कम कर देता है, एक graph यह है, और अगर आपने catalyst use किया, तो दूसरा graph, यानि कि activation energy को कम कर देता है, ताकि reactant से product असानी स बन जाए, तो इसका answer activation energy, यहनि कि C answer होगा है इसका, next question checker of it, question number 7, which of the following souls is positively charged, यहाँ पर positively charged soul के बारे में पूछा है, question number 7 का answer दीजे, फिर मैं आपको बताता हूँ, देखिए, अभी मैंने आपको answer दिया, यह तो कैसा होता है, negative, तो यह answer नहीं हो सकता, तो इसका answer क्या है, ferric hydoside भी positively charged होता है, और यहां silver iodide भी positively charged होता है, तो actual में इस question के answer बनेंगे, that is B, C, और D, ठीक है, तो आपर तीन answer अगर आपने तीन हो बता है, तो आप बिलकुल सही, आपके कितने माग होगा है, plus 4, guys, this is so much important again, question number 8, check करो, precipitation is, precipitation क्या होता है, आपको यह बताना है, now, फ immersion of precipitate into colloidal sol, that is again so much important, B answer बनेगा, अगर आपने P लगाया, तो बिलकुल सही हो, next question की तरफ भूव करते है, फड़ा-फड से, now, the gold number of leophobic sol is such property that, आपको यह बताना है, question number 9 का answer क्या होगा, फिर मैं आपको बताता हूं, so, चलो, मैं आपको बताता हूं, match कर लेना, that is answer of this question is C, C, अगर आपने C लगा, तो बिलकुल सही हो, it's lower its value, greater is the protective power, यह तो मैंने पहले एक question कराया, जिससे आपको आइडिया लग जाना चाहिए था, last question लेने ते इस वीडियो का, और यह बहुत अच्छा सवाल है, now, the last question is, which of the following are incorrect statement, आप से पूछता है कि incorrect statement क्या है, ध्यान से तो फड़ा-फट से आप सबको read कर लो, उसके बाद आपको answer बताता हूं, तो चलिए आपको बताता हूं, इसका answer, इसका answer बनेगा, C as well as D, तो देखिए यह D तो आपको पहले से पता होगा, higher the gold number, more will be the objective power, यह तो गलत है, क्योंकि less होता है, तो यह तो गलत हो गया, इसका म guys, I hope आप लोगो बहुत अच्छे लगे होगे question, और अगर आपको अच्छे लगे हो, तो आपको चार चोटी-चोटी से काम करने है, first of all, तो subscribe कर लेना, I hope आप लोगो ने subscribe तो करे लिया होगा, वीडियो को share केजिए, that is so much important, आप याद रखिए, वीडियो जितनी दूर तक जाएंगी, और मेरी आवाज जितनी दूर तक जाएंगी, आपके लिए हमारी टीम उतने ही अच्छे वीडियो बनाते रहेगी, और साथी साथ वीडियो को like कीजिए, और comment section में अपने marks को ज़रूर लिखिए, guys, do these four work, अगर आपको एक भी question समझ में है, और अच्छा लगा झाल सफ में ह Anglo, आपको जो है वीडियोग ज Tamil्ण में है, झाल सफ वीडियो क वीडियो तक जाएंगी, जाएंगी, आपको एकड़ में चाल सबकै यदितनी वीडियो़ को ।श्य वीडियोग में है।